नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। और मैं रोहित कुमार आपका स्वागत करता हूं आपके अपने channel study with ALISH ALEX पर। और आप जानते हैं हम अपने चैनल के माध्यम से आर ओ आर ओ की तैयारी करा रहे हैं और हमारा उद्देश्य है आपको कम समय में बेहतर कंटेंट उपलब्ध कराना। और हमने जो है एक सीरीज स्टार्ट की थी उत्तर प्रदेश करंट अफेयर की, और उसमें हमने डिटेल वाइज सभी कुछ समझाया हुआ है, ठीक है। उसकी प्लेलिस्ट आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगी। और काफ़ी दिनों से कुछ स्टूडेंट की डिमांड आ रही थी कि हम जो है एक मैराथन लेकर आएँ, तो उनकी डिमांड पर हम एक मैराथन लेकर आएंगे। केवल एमसीक्यू की बेस पे जो है हमने इस मैराथन को तैयार किया है और इसमें आपको लगभग 240 के आसपास क्वेश्चन मिल जाते हैं जो आपके उत्तर प्रदेश करंट अफेयर से संबंधित हो जाते हैं और पूरे आपके जनवरी 2023 से दिसंबर 2023 तक के कंप्लीट क्वेश्चन हो जाते हैं, ठीक है। तो आपको ये वीडियो पूरी देख लेनी है और सारे क्वेश्चन जो हैं इसी तरह के मिलेंगे जिस तरह के आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। इसमें लगभग आपको 240 क्वेश्चन मिलने वाले हैं। तो और ये बनाया गया है स्टूडेंट की डिमांड पर, ठीक है। तो चलिए देर ना करते हुए शुरू कर लेते हैं जनवरी से दिसंबर 2023 का उत्तर प्रदेश का करंट अफेयर। और पहला क्वेश्चन हम देख लेते हैं, पहला क्वेश्चन हमारा क्या हो जाता है। सारे क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं और अगर आप किसी क्वेश्चन का आंसर जानते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें और अपनी तैयारी को परखें कि आप जो है कहाँ स्टैंड कर रहे हैं। तो चलिए देर ना करते हुए हमारा आज का पहला क्वेश्चन हो जाएगा। कला और संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए छठे अटल बिहारी वाजपेयी राष्ट्रीय पुरस्कार की भव्य प्रस्तुति के साथ नौवें वैश्विक साहित्य महोत्सव 2023 का समापन ये कहाँ हुआ है, ये आपको बताना है। कहाँ हुआ है, जगह आपसे पूछी गई है, आपको केवल आंसर बताना है कहाँ हुआ है। तो ये आपका हो जाता है नोएडा में, ठीक है। छठे अटल बिहारी वाजपेयी राष्ट्रीय पुरस्कार की जो भव्य प्रस्तुति के साथ नौवें वैश्विक साहित्य महोत्सव 2023 का समापन ये आपका नोएडा में हो जाता है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर दो के बारे में। वर्ष 2023 में तीन दिवसीय श्री अन्न महोत्सव और एक राज्य स्तरीय बाजरा कार्यशाला का आयोजन कहाँ किया गया है, ये भी आपको बताना है। और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है लखनऊ। ये आपके केवल एमसीक्यू की फॉर्म में हमने दिए गए हैं, यहाँ केवल हम इनके आंसर बताएंगे। अगर ये करंट अफेयर आपको डिटेल वाइज पढ़ना है तो आप हमारे चैनल पर जाएंगे, विजिट करेंगे, वहाँ आपको डिटेल वाइज सभी करंट अफेयर मिल जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर तीन के बारे में। विचार करने के लिए आपको दिया गया है किस किस तरह से जो है विचार करना है। और बात कर लेते हैं पहले कथन के बारे में। उत्तर प्रदेश सरकार ने महिलाओं को सशक्त बनाने के लिए मुख्यमंत्री के प्रयासों के परिणाम स्वरूप राज्य की श्रम शक्ति में उनकी भागीदारी में पिछले छः वर्षों में 17.9% की उल्लेखनीय वृद्धि दर्ज की है। ये हो जाता है आपका मुख्यमंत्री के द्वारा जो मुख्यमंत्री ने प्रयास किए हैं, तो ये जो है पॉइंट आपका हो जाता है करेक्ट।
बात कर लेते हैं दूसरे पॉइंट के बारे में। भारत ने वित्तीय वर्ष 2022-23 में महिला श्रम बल भागीदारी दर उनतालीस पॉइंट अस्सी दर्ज की है और ये तो हो जाती है टोटल भारत की, और जबकि उत्तर प्रदेश ने जो है बत्तीस पॉइंट दस दर्ज की है, तो ये भी आपका करेक्ट हो जाता है। और आपसे पूछा गया कौन सा इनमें से करेक्ट हो जाएगा, तो दोनों आपके करेक्ट हो जाते हैं और दोनों दिए गए हैं आपके ऑप्शन नंबर सी में, उपरोक्त दोनों आपके करेक्ट हो जाते हैं। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर चार के बारे में। ये सारे क्वेश्चन आपको इंपॉर्टेंट मिल जाएंगे और इसमें आपके 220 प्लस क्वेश्चन जो है ये मिलने वाले हैं। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर चार के बारे में। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने किस जिले को 233.20 करोड़ रुपए की विकास योजनाओं की सौगात दी है, ये आपको बताना है। कौन सा हो जाएगा वो जिला जिसे जो है 233.20 करोड़ की सौगात दी है, तो ये इनका अपना जिला हो जाएगा गोरखपुर। गोरखपुर को जो है इन्होंने ये सौगात दी है। और बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच के बारे में। विचार करने के लिए दिया गया है क्वेश्चन नंबर पाँच और पहला जो कथन है वो क्या कहता है, उत्तर प्रदेश सरकार ने सेफ सिटी प्रोजेक्ट के तहत 3000 पिंक बूथ स्थापित करने और महिला बीटों को पिंक स्कूटर प्रदान करने की योजना बनाई है। तो ये तो आपका करेक्ट हो जाता है। सेफ सिटी प्रोजेक्ट के लिए 3000 पिंक बूथ स्थापित किए जाएंगे और महिला बीटों को जो है पिंक स्कूटर भी प्रदान किए जाएंगे। और दूसरा कथन देख लेते हैं, पहले चरण में 20 धार्मिक स्थानों पर पिंक बूथ बनाना है और 17 नगर निगमों में 1100 महिला बीट कांस्टेबलों को इलेक्ट्रिक दोपहिया स्कूटर प्रदान करना है। तो ये भी आपका करेक्ट हो जाता है। दूसरा भी आपका करेक्ट हो जाता है, पहला भी आपका करेक्ट हो जाता है। और बात कर लेते हैं तीसरे पॉइंट के बारे में। प्रदेश उत्तर प्रदेश में सेफ सिटी परियोजना तीन चरणों में पूरी करेगी। तीन चरणों में जो सेफ सिटी प्रोजेक्ट है इसको पूरा करना है। तो ये तीनों ही पॉइंट जो है आपके करेक्ट हो जाते हैं। और तीनों पॉइंट किस में करेक्ट दिए गए हैं, केवल एक ये सही नहीं है, केवल दो सही नहीं है, और यहाँ आपका जो उपरोक्त सभी ये हो जाता है आपका option number D. Option number D में दिया गया है कि उपरोक्त जो है ये आपके सभी सही हो जाते हैं। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स के बारे में। स्वतंत्रता सेनानी राजा स्वतंत्रता सेनानी राजा राव राम बख्श सिंह की घुड़सवारी प्रतिमा का अनावरण किसके द्वारा किया गया है? ये अनावरण इनका यूपी में किया गया है और किसके द्वारा किया गया है और कहाँ किया गया है ये भी आपको पता होना बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो ये जो है सबसे पहले बात करेंगे इस क्वेश्चन के आंसर की। तो इनका जो अनावरण है ये आपका योगी आदित्यनाथ के द्वारा किया गया है। कहाँ किया गया है ये भी आपको पता होना चाहिए। तो ये किया गया है आपका जिला उन्नाव में। जिला उन्नाव में इनकी प्रतिमा का अनावरण किया गया। कौन हो जाते हैं? ये हो जाते हैं स्वतंत्रता सेनानी राजा राम बख्श सिंह। ठीक है, ये आपको याद रखना है। योगी आदित्यनाथ के द्वारा इनकी प्रतिमा का अनावरण किया गया है। जिला उन्नाव में जो है ये किया गया है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सात के बारे में।
उपरोक्त में से सही कथन पर आपको विचार करना है। सही कथन कौन सा हो जाएगा ये आपको बताना है। दो कथन आपको दिए गए हैं। बरेली सभी सरकारी स्कूलों में स्मार्ट कक्षाओं तक पहुंच प्रदान करने वाला पहला जिला बन गया है, तो ये तो आपका करेक्ट हो जाता है। ये बरेली जो है ये पहला जिला बन गया है जो स्मार्ट कक्षाओं तक पहुंच प्रदान करने वाला बन गया है। बात कर लेते हैं दूसरे कथन के बारे में। जिले में कुल 2546 सरकारी स्कूल हैं और उनमें 2483 बुनियादी विभाग के स्कूल हैं और तिरसठ सरकारी इंटर कॉलेज शामिल हो जाते हैं, तो ये भी आपका करेक्ट हो जाता है। दोनों आपके करेक्ट हो जाते हैं और दोनों करेक्ट दिए गए हैं आपके ऑप्शन नंबर सी में, ठीक है। कथन करने के लिए इस तरह के क्वेश्चन जो है आपसे काफ़ी संख्या में पूछे जाते हैं, ठीक है। और बच्चे जो हैं इनको बड़ा देखकर या इनकी लैंग्वेज देखकर जो है इनको छोड़ने की कोशिश करते हैं। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर आठ के बारे में। उत्तर प्रदेश के किस स्थान को अपना पहला शवदाह गृह मिलेगा? पहला शवदाह गृह की बात की गई है, ये किसको मिल जाएगा ये आपको बताना है। इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाता है लखनऊ। लखनऊ को अपना पहला शवदाह गृह मिलेगा, ये आपको याद रखना है। और इसमें क्या होगा, इसमें जितने भी आपके मृत पशु होते हैं, मृत पशु हो जाते हैं या जितने भी आपके आवारा जानवर हो जाते हैं, ठीक है, इनके लिए जो है ये शवदाह बनाया गया है और ये लखनऊ में बनाया गया है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर नौ के बारे में। उत्तर प्रदेश में एनईपी कार्यान्वयन को प्रदर्शित करने के लिए सरकार कितने स्कूलों का चयन करेगी? एनईपी की बात की गई है, यानी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी। एनईपी कार्यान्वयन को प्रदर्शित करने के लिए सरकार कितने स्कूलों का चयन करेगी ये आपको बताना है। और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपको हो जाता है दस स्कूलों का चयन करेगी एनईपी का कार्यान्वयन करने के लिए। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर दस के बारे में। आयुष बोर्ड का गठन कहाँ किया जाएगा ये आपको बताना है। आयुष बोर्ड की बात की गई है और इसका जो गठन है ये आपका उत्तर प्रदेश में किया जाएगा, ठीक है। आयुष बोर्ड का गठन ये आपका उत्तर प्रदेश में किया जाएगा और इसके अंतर्गत जो भी आपकी आयुर्वेदिक होती है, यूनानी, होम्योपैथी, प्राकृतिक चिकित्सा के जो आपकी उनके योग पद्धति से जुड़े संस्थानों का संचालन किया जाएगा, ठीक है, ये आपको याद रखना है आयुष बोर्ड के गठन से संबंधित। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह के बारे में। सही कथनों पर आपको विचार करना है, सही कथन कौन से हो जाते हैं। दो कथन आपको दिए गए हैं, सही कथन आपको बताना है। और बात कर लेते हैं पहले कथन के बारे में। केंद्रीय आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय द्वारा आयोजित इंडिया स्मार्ट सिटीज कॉन्क्लेव में यूपी को सर्वश्रेष्ठ राज्य श्रेणी में तीसरा पुरस्कार सहित दस पुरस्कार और भी मिले हैं, तो ये तो आपका करेक्ट हो जाता है। सर्वश्रेष्ठ राज्य श्रेणी में यूपी को मिला है तीसरा स्थान और इसके अलावा दस पुरस्कार और भी मिले हैं। कौन कौन से हो जाते हैं ये भी हम बात करेंगे। और बात करते हैं दूसरे पॉइंट के बारे में। आगरा को नेशनल स्मार्ट सिटी अवार्ड श्रेणी में तीसरा स्थान मिला है। वहीं वाराणसी ने उत्तरी क्षेत्र में 10 लाख से अधिक आबादी वाले स्मार्ट शहरों के बीच सिटी अवार्ड श्रेणी में पहला स्थान हासिल किया गया है। तो ये जो पहला हो जाता है ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है और ये दोनों कथन आपके लिए सही हो जाते हैं। आपसे पूछा गया कौन सा इनमें से कथन आपका सही हो जाएगा।
तो दोनों कथन आपके सही हो जाते हैं। उत्तर प्रदेश को मिला है तीसरा स्थान और सिटी अवार्ड की बात करेंगे इसमें पहला स्थान मिला है आपका वाराणसी को। और आगरा की बात करेंगे तो नेशनल स्मार्ट सिटी अवार्ड में आगरा को तीसरा स्थान मिला। ये तीनों चीज़ें आपको याद रखनी है। और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है एक व दो, दोनों आपके सही हो जाते हैं। और चलिए बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर बारह के बारे में। विचार कर दिया गया है यहाँ भी क्वेश्चन, और इस तरह के क्वेश्चन जो है अधिक मात्रा में आपसे पूछे जाते हैं। बात कर लेते हैं पहले कथन के बारे में। बी पैक्स अभियान मध्य प्रदेश के एक मुख्यमंत्री के द्वारा शुरू किया गया है, तो ये तो आपका गलत हो जाता है। जब हम बात कर रहे हैं उत्तर प्रदेश की तो ये तो आपका गलत हो जाएगा, मध्य प्रदेश में जो है ये शुरू नहीं किया गया है, ठीक है। और ये जो है आपका उत्तर प्रदेश में शुरू किया गया है उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के द्वारा, तो ये तो आपका गलत हो जाता है। बात कर लेते हैं दूसरे पॉइंट के बारे में। इसके अंतर्गत फर्टिलाइजर आदि की खरीद के लिए क्रेडिट लिमिट को बढ़ाकर दस लाख रुपए कर दिया गया है, तो ये तो आपका करेक्ट हो जाता है। पहला आपका गलत हो जाता है, दूसरा आपका सही हो जाता है। बात कर लेते हैं तीसरे पॉइंट के बारे में। बी पैक्स का अर्थ सहकारी अभियान से है जो ग्रामीण क्षेत्रों की विभिन्न आवश्यकताओं को पूरा करता है, तो ये भी आपका करेक्ट हो जाता है। बी पैक्स का जो अर्थ है ये आपका सहकारी अभियान से है जो ग्रामीण क्षेत्रों की विभिन्न आवश्यकताओं को पूरा करेगा, और ये दोनों जो है आपके करेक्ट हो जाते हैं, दूसरा भी और तीसरा भी। और दो और तीन किस में दिए गए हैं करेक्ट, तो यह ऑप्शन हो जाता है आपका बी। बी में दिया गया है आपका दो और तीन आपके करेक्ट हो जाते हैं। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह के बारे में। उत्तर प्रदेश के कितने शिक्षकों को राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, ये आपको बताना है। राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार से सम्मानित कितने शिक्षकों को किया गया है, ये आपको बताना है। और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपके हो जाते हैं तीन शिक्षक। तीन शिक्षकों को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा शिक्षक दिवस के अवसर पर नई दिल्ली के विज्ञान भवन में, ठीक है, तीन शिक्षकों को राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और ये कौन कौन हो जाते हैं, मेरठ के हो जाते हैं, इनमें केएल इंटरनेशनल के हो जाते हैं प्रिंसिपल। इसके बाद बात करते हैं बुलंदशहर के चंद्र प्रकाश हो जाते हैं और फतेहपुर के आपके आसिया फारूकी हो जाती है। तीनों के नाम आपको याद रखने हैं कौन कौन से हो जाते हैं। और तेरह का जो करेक्ट आंसर ये आपका डी हो जाता है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन के बारे में। प्रदेश के कितने शिक्षकों को राज्य शिक्षक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, ये आपको बताना है। राज्य शिक्षक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है तो कितने शिक्षक हो जाते हैं जिनको सम्मानित किया गया है, और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है नाइन्टी फोर शिक्षकों को राज्य शिक्षक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह के बारे में। नमामि गंगे ने उत्तर प्रदेश के किस जनपद में सीवेज उपचार अवसंरचना के विकास के लिए समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं, ये आपको बताना है। तो ये हो जाता है आपका मेरठ में। मेरठ में जो है नमामि गंगे ने उत्तर प्रदेश के मेरठ में सीवेज उपचार अवसंरचना के लिए समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं।
बात करेंगे क्वेश्चन नंबर हो जाता है हमारा सोलह, और ये भी जो है आपका विचार करने के लिए दिया गया है। बात कर लेते हैं पॉइंट नंबर एक के बारे में। उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा 24 शहरों में ई बस चलाने का निर्णय लिया है, तो ये तो आपका गलत हो जाता है। 24 शहर नहीं है आपके, हो जाते हैं 19 शहर। उत्तर प्रदेश सरकार ने प्रदेश के 19 शहरों में ई बस चलाने का निर्णय लिया है। ठीक है, पहला आपका गलत हो जाता है। दूसरे की बात करेंगे, नगर विकास विभाग इसके लिए प्रस्ताव तैयार कर रहा है, तो ये आपका करेक्ट हो जाता है। जो आपका नगर विकास विभाग होता है इसके लिए प्रस्ताव तैयार कर रहा है। तीसरे की बात करेंगे, बड़े शहरों में 150 बसें, मध्य शहरों में 100 बसें और छोटे शहरों के लिए 50 बसें चलाई जाएंगी, तो ये भी आपका करेक्ट हो जाता है। बात करते हैं पॉइंट चार के बारे में। केंद्र सरकार की फेम इंडिया योजना के तहत प्रदेश के 14 शहरों में मौजूदा समय में 740 छोटी बसें चलाई जा रही हैं, तो ये भी आपका करेक्ट हो जाता है। और कौन-कौन से आपके करेक्ट हो जाते हैं, आपसे पूछा गया सही कथन का आपको चुनाव करना है, तो दो, तीन और चार, और दो, तीन, चार दिए गए हैं आपके ऑप्शन नंबर बी में। और यहाँ भी जो है आपका सत्य कथन पर जो है आपको विचार करना है। सत्य कथन पर विचार करिए कौन सा जो है सत्य कथन हो जाएगा। और नई शिक्षा नीति के अंतर्गत उत्तर प्रदेश के स्कूलों में अब सप्ताह में मात्र 29 घंटे जो है पढ़ाई होगी, तो ये तो आपका करेक्ट हो जाता है। सप्ताह में कितने घंटे पढ़ाई की जाएगी? सप्ताह में आपकी जो है 29 घंटे पढ़ाई की जाएगी। प्रदेश में स्कूली कक्षाओं का सामान्य समय जो है या 35 मिनट हो जाएगा, तो ये भी आपका करेक्ट हो जाता है। बच्चों के पढ़ाई के बोझ को कम करने के लिए 10 दिनों का बिना बस्ते के आने की छूट रहेगी, ये भी आपका करेक्ट हो जाता है। और आपके जो है 1, 2, 3 सभी करेक्ट हो जाते हैं और सभी करेक्ट दिए गए हैं आपके ऑप्शन नंबर सी में। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 18 के बारे में। केंद्र सरकार ने उत्तर प्रदेश में 3 यूनिटी मॉल बनाने की घोषणा की है, कहाँ कहाँ वो बनाए जाएंगे ये आपको बताना है। 3 यूनिटी मॉल बनेंगे और ये बन जाते हैं आपके लखनऊ, आगरा और वाराणसी में। ठीक है, ये आपका हो जाता है करेक्ट। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हैं। और इस वीडियो की फ्री पीडीएफ पाने के लिए आप हमारे Telegram चैनल से जुड़ सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 19 के बारे में। उत्तर प्रदेश में आयुष्मान भव अभियान का शुभारंभ किसके द्वारा किया गया है ये आपको बताना है। किसके द्वारा जो है इस अभियान की शुरुआत की गई है, तो इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है बी, ब्रजेश पाठक जी के द्वारा इसका जो है शुभारंभ किया गया है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 20 के बारे में। उत्तर प्रदेश में हिंदी दिवस के अवसर पर कितने साहित्यकारों को सम्मानित किया गया है ये आपको बताना है, उत्तर प्रदेश के हिंदी दिवस के अवसर पर। और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है 16 साहित्यकारों को हिंदी दिवस के अवसर पर सम्मानित किया गया है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर हो जाता है हमारा 21 और सही कथनों पर जो है आपको विचार करना है। यहाँ बात करेंगे doctor B C Roy trophy junior राष्ट्रीय फुटबॉल चैंपियनशिप का खिताब उत्तर प्रदेश ने जीत लिया है।
तो ये तो आपका करेक्ट हो जाता है। जो आपकी doctor B C Roy trophy junior है उसका जो खिताब है ये आपका उत्तर प्रदेश ने जीत लिया है। जूनियर राष्ट्रीय फुटबॉल चैंपियनशिप उड़ीसा के भुवनेश्वर में आयोजित की गई है, तो ये भी आपका करेक्ट हो जाता है, ये आपकी उड़ीसा के भुवनेश्वर में आयोजित की गई है। बात कर लेते हैं तीसरे पॉइंट की। उत्तर प्रदेश ने फाइनल में कर्नाटक को दो एक गोल से हराया है, तो ये आपका हो जाता है गलत। ठीक है, दो एक गोल से जो है कर्नाटक को नहीं हराया है। इसमें जो है उत्तर प्रदेश ने पश्चिमी बंगाल को हराया, कर्नाटक को नहीं हराया, ये हराया है आपका पश्चिमी बंगाल को। ठीक है, तो ये तो आपका हो जाता है इनकरेक्ट। बात कर लेते हैं फोर्थ पॉइंट के बारे में। टूर्नामेंट में निरंजन जंगशाही ने सबसे ज़्यादा आठ गोल किए, तो ये भी आपका करेक्ट हो जाता है। केवल एक इसमें से इनकरेक्ट है तीसरा, और तीसरा दिया गया है आपका इसमें दिया गया, ये आपका करेक्ट इनकरेक्ट हो जाता है। उपरोक्त सभी भी सही नहीं है, और उपरोक्त में से आपका जो करेक्ट हो जाएगा एक दो और चार, और एक दो चार दिए गए हैं आपके ऑप्शन नंबर बी में। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस के बारे में। हाल ही में उत्तर प्रदेश के तत्वा प्लास्टिक पाइप फैक्ट्री का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है, ये आपको बताना है। तत्वा प्लास्टिक पाइप फैक्ट्री की बात की गई है और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपको हो जाता है योगी आदित्यनाथ के द्वारा। योगी आदित्यनाथ के द्वारा तत्वा प्लास्टिक पाइप फैक्ट्री का उद्घाटन किया गया है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस के बारे में। निराला स्मृति सम्मान पर विचार करना है, क्या हो जाता है। बात कर लेते हैं पॉइंट नंबर एक के बारे में। कवि अरुण कमल को निराला स्मृति सम्मान से सम्मानित किया गया है, ये आपका करेक्ट हो जाता है। यह सम्मान महाकवि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की स्मृति में प्रदान किया जाता है, ये भी आपका करेक्ट हो जाता है। और सूर्यकांत त्रिपाठी निराला हिंदी कविता के छायावादी युग के प्रमुख स्तंभों में से एक माने जाते हैं, तो ये भी आपका करेक्ट हो जाता है। तीनों आपके करेक्ट हो जाते हैं और तीनों आपके करेक्ट दिए गए हैं, सभी शत हो जाता है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस के बारे में। बीसवां राष्ट्रीय पुस्तक मेला का आयोजन कहाँ किया गया है, ये आपको बताना है। बीसवां राष्ट्रीय पुस्तक मेला, और ये जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा उपरोक्त में से कोई नहीं, क्योंकि इसका जो आयोजन है ये आपका लखनऊ में किया गया है। ठीक है, इसमें से आपका कोई सा भी सही नहीं है, इसका आयोजन आपका लखनऊ में किया गया है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस के बारे में। विचार करने के लिए दिया गया है आपसे क्वेश्चन। उत्तर प्रदेश के ग्रेटर नोएडा में इंटरनेशनल ट्रेड शो के प्रथम संस्करण का आयोजन किया गया है। ये कहाँ किया गया है? ये आपका ग्रेटर नोएडा के इंटरनेशनल ट्रेड शो में प्रथम आयोजन किया गया है। तो ये तो आपका हो जाता है करेक्ट, ये आपका करेक्ट हो जाता है। इसके शुभारंभ उत्तर प्रदेश इसका शुभारंभ उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की उपस्थिति में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा किया गया है, तो ये भी आपका करेक्ट हो जाता है। इस ट्रेड शो में सभी सेक्टरों के उत्पादों को प्रदर्शित किया गया है, तो ये भी आपका करेक्ट हो जाता है। और यहाँ भी आपके तीनों करेक्ट हो जाते हैं और ये आपका सी जो है ये करेक्ट हो जाता है। उपरोक्त सभी सही हो जाते हैं। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर छब्बीस के बारे में। प्रधानमंत्री ने उत्तर प्रदेश के किस जनपद में भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड द्वारा बनाया गया इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम का शिलान्यास किया है, ये आपको बताना है। ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है और इस तरह के क्वेश्चन जो है आपको आपकी परीक्षा में देखने को मिलेंगे। और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है वाराणसी में।
बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सत्ताईस के बारे में और सही कथनों पर आपको विचार करना है। बात कर लेते हैं पहले कथन के बारे में। मोटो जीपी बाईस रेस बुद्ध इंटरनेशनल सर्किट आगरा में संपन्न हुई है। तो ये जो आपका बुद्ध इंटरनेशनल सर्किट है ये आपका आगरा में नहीं है, ये आपका नोएडा में हो जाता है। ठीक है, पहला तो आपका गलत हो जाता है। मोटो जीपी रेस मुनी V R R forty six racing team के मार्को बेजेची ने अपने नाम दर्ज किया है और जे मार्टिन ने दूसरा और आर क्वार्टरो ने तीसरा स्थान प्राप्त किया है, तो ये भी आपका करेक्ट हो जाता है। एशिया में पहली बार भारतीय सरजमीन पर मोटर बाइक रेस यानी मोटो जीपी का आयोजन हुआ है, तो ये भी आपका करेक्ट हो जाता है, पहली बार हुआ है भारत में। और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ एवं केंद्रीय युवा मामले खेल मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने शीर्ष तीन राइडरों को ट्रॉफी प्रदान की है, तो ये भी आपका करेक्ट हो जाता है। करेक्ट कौन कौन से हो जाते हैं? दूसरा, तीसरा और चौथा। और दूसरा, तीसरा, चौथा ये आपके दिए गए हैं ऑप्शन नंबर बी में। यहाँ हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर हो जाता है हमारा अट्ठाईस, और अट्ठाईस हमारा क्या कहता है? देश के पहले रोपवे ट्रांसपोर्ट से संबंधित कथनों पर विचार करना है। और देश का पहला रोपवे वाराणसी उत्तर प्रदेश में बनाया जा रहा है, तो ये तो आपका करेक्ट हो जाता है। पहला जो रोपवे है ये आपका वाराणसी में बनाया जा रहा है। इस रोपवे की लागत नौ सौ करोड़ है, ये आपका गलत हो जाता है। इस रोपवे की लागत नौ सौ करोड़ रुपए नहीं है। ठीक है, तो इसकी लागत कितनी हो जाएगी? तो इसकी लागत हो जाती है आपकी छः सौ चवालीस करोड़ रुपए। छः सौ चवालीस छः सौ चवालीस करोड़ रुपए इसकी लागत हो जाती है लगभग में। यह रोपवे वाराणसी कैंट से गोदौलिया के बीच चलाया जाएगा, तो ये भी आपका करेक्ट हो जाता है। पहला आपका करेक्ट हो जाता है और तीसरा आपका करेक्ट हो जाता है। इसके लिए सरकारी ज़मीनों का अधिग्रहण किया जाएगा, ये आपका गलत हो जाता है। इसके लिए सरकारी के साथ साथ जो आपकी निजी ज़मीनें होती हैं उनका भी अधिग्रहण किया जाएगा। ठीक है, तो एक और तीन आपके करेक्ट हो जाते हैं और एक और तीन दिए गए हैं आपके ऑप्शन नंबर बी में। बात कर लेते हैं आपका ट्वेंटी नाइन के बारे में। मुख्यमंत्री कमांड सेंटर तथा सीएम डैशबोर्ड का शुभारंभ किस राज्य के मुख्यमंत्री के द्वारा किया गया है? और इसका जो करेक्ट आंसर ये आपका उत्तर प्रदेश हो जाता है। मुख्यमंत्री कमांड सेंटर तथा सीएम डैशबोर्ड का शुभारंभ उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के द्वारा किया गया है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर तीस के बारे में। उत्तर प्रदेश सरकार ने उत्तर प्रदेश सरकार के बयान के अनुसार प्रदेश में प्रति व्यक्ति ऊर्जा की खपत कितनी है ये आपको बताना है। प्रति व्यक्ति ऊर्जा की खपत कितनी हो जाएगी? तो ये हो जाती है आपकी छः सौ उनतीस यूनिट। ठीक है, छः सौ उनतीस यूनिट हो जाती है प्रति वर्ष। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर हो जाता है हमारा इकतीस, और ये भी जो है निम्न कथनों पर आपको विचार करना है। इस तरह के क्वेश्चन ज़्यादा आपसे जो है आपकी परीक्षा में पूछे जाते हैं। पहले कथन देख लेते हैं।
और ये हो जाएगा आपका प्रिया सिंह ने श्री राम को अद्भुत पेंटिंग बनाकर वर्ल्ड ग्रेटेस्ट रिकॉर्ड बनाया है, तो ये आपका गलत हो जाता है। उन्होंने जो है श्री राम की पेंटिंग नहीं बनाई है, उन्होंने श्री राम मंदिर की पेंटिंग बनाई है, ठीक है। श्री राम मंदिर की पेंटिंग हो जाती है जिसको उन्होंने बनाया है, और यहाँ दिया गया श्री राम की पेंटिंग बनाई है, ये तो आपका गलत हो जाता है। वर्ल्ड ग्रेटेस्ट रिकॉर्ड दुनिया के बड़े रिकॉर्ड में शुमार है, ये तो आपका करेक्ट हो जाता है। पुरंदरपुर गांव की प्रिया सिंह इस रिकॉर्ड को पाने में सफल रही है, तो ये आपका हो जाता है करेक्ट। पुरंदरपुर गांव की जो आपकी प्रिया सिंह है ये इस रिकॉर्ड को पाने में सफल रही हैं। और बात कर लेते हैं इस पेंटिंग को बनाने में 2000 लोहे की किलो का प्रयोग किया गया है, तो ये भी आपका गलत हो जाता है। 2000 लोहे की किलो का प्रयोग नहीं किया गया। इसमें कितनी किले लगी हैं? इसमें आपकी 2726 किले लगी हैं, 2726 किलो का प्रयोग किया गया है, ठीक है। तो आपके 2 और 3 करेक्ट हो जाते हैं, बाकी आपके इनकरेक्ट हो जाते हैं, और 2 और 3 दिए गए हैं आपके ऑप्शन नंबर बी में। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 32 के बारे में। विचार करने के लिए क्वेश्चन यहाँ भी आपको दिया गया है। और उत्तर प्रदेश विधानसभा की प्रक्रिया तथा कार्य संचालन नियमावली 2023 अनुमोदित एवं स्वीकृत की गई है, तो ये आपका हो जाता है करेक्ट। और इसके अंतर्गत विधान सदन में किसी दस्तावेज को फाड़ नहीं सकेंगे, ये आपकी जो है उसमें लिखा गया है इस तरह से, तो ये भी आपका जो है करेक्ट हो जाता है। और विधान सत विधानसभा का जो सत्र अब 30 दिन के नोटिस पर आहूत हो सकेगा, ये आपका गलत हो जाता है। ये आपका 30 दिन के नोटिस पर आहूत नहीं होगा और ये आपका 15 दिन के नोटिस पर आहूत हो जाएगा, ठीक है। तीसरा आपका गलत हो जाता है और एक और दो आपके सही हो जाते हैं, और एक और दो दिए गए हैं आपके ऑप्शन नंबर सी में। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 33 के बारे में। किस प्रदेश की सरकार ने जेल में बंद कैदियों का भत्ता भुगतान दोगुना करने के लिए शासनादेश जारी किया है? तो ये भी आपका उत्तर प्रदेश हो जाता है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 34 के बारे में। बनारस के किस घाट पर पहला रिवर फ्रंट बनाया जाएगा? पहला रिवर फ्रंट हो जाता है, इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो ये हो जाता है आपका गढ़वा घाट पर। गढ़वा घाट पर पहला रिवर फ्रंट बनाया जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 35 के बारे में। केंद्र सरकार के द्वारा स्वास्थ्य सेवाओं में सुधार के लिए किस राज्य को ई गवर्नेंस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये भी आपका उत्तर प्रदेश हो जाता है। ई गवर्नेंस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है उत्तर प्रदेश को। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 36 के बारे में। प्रदेश की सरकार के द्वारा एक नया IT hub बनाया जाएगा, ये कहाँ बनाया जाएगा IT hub?
तो ये आपका लखनऊ में एक IT hub बनाया जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतीस के बारे में। उत्तर प्रदेश कितने पुलिसकर्मियों का राष्ट्रीय पुलिस पदक से सम्मानित करेगा, ये आपको बताना है। इसमें आपके कितने पुलिसकर्मी हो जाते हैं? तो इसमें आपके हो जाते हैं एट्टी नाइन पुलिसकर्मी, इनको राष्ट्रीय पुलिस पदक से सम्मानित किया जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर अड़तीस के बारे में। चार दिवसीय वाई ट्वेंटी यूथ सम्मेलन की शुरुआत किस जनपद में की गई है, ये आपको बताना है। वाई ट्वेंटी यूथ सम्मेलन की बात की गई है और ये आपका हो जाता है वाराणसी में। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन के बारे में। कथनों पर आपको विचार करना है और पहला कथन देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश के सत्रह नगर निगम में खोले जाएंगे दीदी कैफ़े, तो ये तो आपका करेक्ट हो जाता है। सत्रह नगर निगम में जो है दीदी कैफ़े खोलने की बात कही गई है सरकार के द्वारा। दीदी कैफ़े में सामग्री की कीमत कम रहेगी, ये भी सही है, तभी तो उनका फ़ायदा है, जब कीमत कम रहेगी तभी तो लोग खरीदेंगे। दीनदयाल अंत्योदय योजना के तहत स्वयं स्वयं सहायता समूह की सभी महिलाएं इन कैफ़े को चलाएंगी, तो ये भी आपका करेक्ट हो जाता है। जो आपकी दीनदयाल अंत्योदय योजना के तहत स्वयं सहायता समूह की महिलाएं इन कैफ़ों को चलाएंगी, ठीक है, ये भी आपका सही हो जाता है। तीनों आपके करेक्ट हो जाते हैं और तीनों आपके करेक्ट दिए गए हैं ऑप्शन नंबर सी में। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर चालीस के बारे में। किस राज्य की सरकार के द्वारा कक्षा नौ व कक्षा बारहवीं के छात्रों को मुफ्त किताबें देने की घोषणा की है? तो ये भी आपका अपना उत्तर प्रदेश हो जाता है। कक्षा नौ व कक्षा बारहवीं के छात्रों को मुफ्त किताबें दी जाएंगी। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर इकतालीस के बारे में। कथनों पर आपको विचार करना है। भारत की अध्यक्षता में जी ट्वेंटी संस्कृति मंत्रियों की बैठक वाराणसी में संपन्न हुई है, ये आपका करेक्ट हो जाता है। जी ट्वेंटी मंत्रियों ने बहुआयामी विकास चुनौतियों पर चर्चा किया है। बिल्कुल, जब बैठक हुई है तो चुनौतियों पर चर्चा भी होगी। और भारत के संस्कृति मंत्रियों की बैठक के परिणाम के दस्तावेज को काशी संस्कृति मार्ग का नाम दिया गया है, तो ये भी आपका करेक्ट हो जाता है। तीनों आपके करेक्ट हो जाते हैं और तीनों आपके दिए गए हैं ऑप्शन नंबर सी में। बात करेंगे क्वेश्चन नंबर बयालीस के बारे में। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के द्वारा किस जनपद में ध्यानचंद म्यूजियम का लोकार्पण किया गया है? ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, ध्यानचंद म्यूजियम का लोकार्पण किया गया है और किस जनपद में किया गया है ये आपको बताना है। और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है झांसी। ठीक है, झांसी में मेजर ध्यानचंद म्यूजियम का लोकार्पण किया गया है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर तैंतालीस के बारे में। उत्तर प्रदेश के कितने शहरों में सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क स्थापित किए जाएंगे? और ये हो जाता है आपका चार शहरों में जो है सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क स्थापित किए जाएंगे उत्तर प्रदेश के। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर चवालीस के बारे में। प्रदेश की सरकार के द्वारा कितने शहरों में आवासीय संस्कृत विद्यालय खोलने की अनुमति प्रदान की गई है? आवासीय संस्कृत विद्यालय खोले जाएंगे, ये आपके उत्तर प्रदेश के पंद्रह जनपदों में खोले जाएंगे।
बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 45 के बारे में। निम्न कथनों पर आपको विचार करना है और आपको बताना है कूटों में से सही उत्तर का जो है आपको चयन करना है। पहला कथन देखते हैं, प्रदेश में आईटीआई कानपुर के द्वारा एक आत्मघाती ड्रोन तैयार किया गया है, तो ये तो आपका करेक्ट हो जाता है। हम केवल एमसीक्यू की फॉर्म में आपसे क्वेश्चन करा रहे हैं और इसकी अगर आपको डिटेल वाली जो है करंट अफेयर पढ़नी है तो आप हमारे चैनल पर जाएंगे, वहाँ uttar pradesh current affairs के नाम से प्लेलिस्ट है, वहाँ जो है आप डिटेल वाइज करंट अफेयर पढ़ सकते हैं। और इसमें जो है ये आपका पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाता है। बात कर लेते हैं दूसरे पॉइंट के बारे में। यह आत्मघाती ड्रोन 100 किलोमीटर की दूरी कर वार कर सकेगा, तो ये भी आपका करेक्ट हो जाता है। और 100 किलोमीटर जाने में ड्रोन को 1 घंटा 20 मिनट लगेगा, ये आपका हो जाता है इनकरेक्ट। 100 किलोमीटर पहुंचने में इसको मात्र 40 मिनट का समय लगेगा, ठीक है। 1 और 2 आपके करेक्ट हो जाते हैं और 1 और 2 दिए गए हैं आपके ऑप्शन नंबर ए में। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 46 के बारे में। हाल ही में किसे भारत के किस राज्य में मंदिरों का सम्मेलन international temples convention and expo का आयोजन किया गया है? ठीक है, पूछा गया कि हाल ही में कहाँ पर, ठीक है, भारत में कहाँ पर जो है मंदिरों का सम्मेलन international temples convention and expo का आयोजन किया गया है। और ये आपका उत्तर प्रदेश में हो जाता है वाराणसी, ठीक है, उत्तर प्रदेश के वाराणसी में जो है ये आयोजन किया गया है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 47 के बारे में। गरीबी कम करने में उत्तर प्रदेश सभी राज्यों में अव्वल रहा है, ऐसा किस आयोग की रिपोर्ट में कहा गया है, ये आपको बताना है। किस आयोग की रिपोर्ट आई है और ये कहा गया है, तो ये आपकी नीति आयोग की रिपोर्ट आई है, जिसमें कहा गया है कि उत्तर प्रदेश सभी राज्यों में अव्वल रहा है गरीबी को कम करने में। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 48 के बारे में। अलीगढ़ में बनने वाली पिस्टल रिवॉल्वर कारतूसों को किस देश की तकनीक के आधार पर बनाया जाएगा? और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है अमेरिका। अमेरिका की तर्ज पर जो है, अमेरिका की तकनीक के आधार पर पिस्टल रिवॉल्वर कारतूसों को बनाया जाएगा। बात कर लेते हैं 49 के बारे में। प्रदेश में खेल नीति के तहत सभी विद्यालयों में कितने मिनट खेल अनिवार्य कर दिए गए हैं, ये आपको बताना है। कितने मिनट के खेल अनिवार्य हो गए हैं, तो 40 मिनट के खेल अनिवार्य कर दिए गए हैं उत्तर प्रदेश के स्कूलों में। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 50 के बारे में। निम्न में से कौन सा कथन सत्य है, ये आपको बताना है। छत्रपति साहू जी महाराज विश्वविद्यालय जीवित साहित्यकारों पर पीएचडी कराएगा, तो ये तो आपका करेक्ट हो जाता है, ठीक है। पहले जो है जीवित साहित्यकारों पर पीएचडी नहीं होती थी, अभी तक उन साहित्यकारों पर शोध किया जाता था जो इस दुनिया में है, तो जो दुनिया में है वो जीवित ही तो हो गए, तो ये तो आपका गलत हो जाता है, ठीक है। अभी तक उन पर शोध किया जाता था जो इस दुनिया में नहीं है। बात कर लेते हैं 3 के बारे में। उपरोक्त विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश के कानपुर जनपद में स्थित हो जाता है, तो ये भी आपका करेक्ट हो जाता है। छत्रपति साहू जी महाराज विश्वविद्यालय ये आपका उत्तर प्रदेश के कानपुर में स्थित हो जाता है। और आपका करेक्ट आता है 1 और 2, 1 और 2 दिए गए हैं आपके ऑप्शन नंबर ए में।
बात करेंगे क्वेश्चन नंबर इक्यावन के बारे में। किस प्रदेश के मुख्यमंत्री द्वारा हाल ही में अलग अलग स्थानों पर गरीबों के लिए कल्याण मंडप यो बनाने की घोषणा की गई है? तो ये कौन सा हो जाएगा? ये भी आपका उत्तर प्रदेश हो जाएगा, जिसमें गरीबों के लिए कल्याण मंडप बनाने की घोषणा की गई है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर बावन के बारे में। हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस जनपद में राष्ट्रीय शहीद स्मारक व राष्ट्रीय रेलवे सुरक्षा संग्रहालय का अनावरण किया गया है? कौन सा हो जाता है ये आपको बताना है। और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है लखनऊ। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 53 के बारे में। हाल ही में बीएचयू के डॉक्टर अमी कुमार समल को राष्ट्रीय युवा भूवैज्ञानिक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। इनको किसके द्वारा सम्मानित किया गया है ये आपको बताना है। और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है द्रौपदी मुर्मू के द्वारा। बात कर लेते हैं 54 के बारे में। उत्तर प्रदेश के कितने जिलों में क्रिटिकल केयर यूनिट खोले जाएंगे? कितने जिलों में खोले जाएंगे क्रिटिकल केयर यूनिट? तो ये यूपी के जो है चौहत्तर जिलों में खोले जाएंगे। ठीक है, ये आपका करेक्ट हो जाता है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर पचपन के बारे में। गुरु वार्ता संगम कार्यक्रम किसके द्वारा लॉन्च किया गया है ये आपको बताना है। और इसका जो करेक्ट आंसर है ये हो जाता है आपका योगी आदित्यनाथ के द्वारा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर हो जाता है हमारा छप्पन। असत्य कथनों पर आपको विचार करना है, कौन से असत्य कथन हो जाएंगे। प्रत्यक्ष विदेशी निवेश यानी एफडीआई में उत्तर प्रदेश ने बाईस राज्यों को पीछे छोड़ दिया है, तो ये तो आपका करेक्ट हो जाता है। ठीक है, और उन्नीस से तेईस उन दो हज़ार उन्नीस से दो हज़ार तेईस के बीच एफडीआई में उत्तर प्रदेश जो है ग्यारहवें स्थान पर आ गया है, तो ये भी आपका करेक्ट हो जाता है। दो हज़ार उन्नीस से और आपका दो हज़ार तेईस तक ये कितने स्थान पर आ जाता है? ये आपका ग्यारहवें स्थान पर आ जाता है। और आपके दोनों जो हैं ये, और आपसे पूछा गया कौन सा इनमें से असत्य हो जाएगा, तो असत्य तो इनमें से कोई सा भी नहीं है। ठीक है, तो यहाँ जो है सभी सत्य हो जाएंगे। ठीक है, असत्य आपसे पूछा गया तो असत्य तो इनमें से कोई सा भी नहीं है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सत्तावन के बारे में। उत्तर प्रदेश के कितने जिले डिजिटल पेमेंट वाले जिले बनेंगे? कितने जिले जो हैं डिजिटल पेमेंट वाले बन जाएंगे? तो उत्तर प्रदेश के आठ जिले ये डिजिटल पेमेंट वाले जिले बन जाएंगे। बात कर लेते हैं अट्ठावन के बारे में। उत्तर प्रदेश के सरकारी स्कूल में युवा पर्यटन गतिविधियों के संचालन हेतु कितनी आर्थिक सहायता दिए जाने का प्रावधान किया गया है, ये आपको बताना है। आर्थिक सहायता दी जाएगी तो ये आपकी दस हज़ार रुपये दी जाएगी आर्थिक सहायता युवा पर्यटन गतिविधियों के संचालन हेतु। बात कर लेते हैं उनसठ के बारे में। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के बयान के अनुसार प्रदेश में कितने जिलों को सेफ सिटी बनाने का निर्णय लिया है? प्रदेश में सेफ सिटी बनाई जाएंगी, कितनी बनाई जाएंगी? तो उत्तर प्रदेश में अट्ठारह जिलों में सेफ सिटी बनाई जाएंगी। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर साठ के बारे में। निम्न कथनों पर आपको विचार करना है, कौन कौन से हो जाते हैं सही कथन। D M S R D E और निम्न कथनों पर आपको विचार करना है। D M S R D E Kanpur के द्वारा एंटी माइन इन्फेंट्री बूट तैयार किए गए हैं, ये आपका करेक्ट हो जाता है। ये बूट किसके द्वारा तैयार किए गए हैं? ये आपका D M S R D E के द्वारा तैयार किए गए हैं। और यह बूट माइंस फटने के बाद भी जवानों को सुरक्षित रखेंगे, ये भी आपका करेक्ट हो जाता है। इसीलिए तो इन बूटों को जो है तैयार किया गया है। तो दोनों आपके जो है करेक्ट हो जाते हैं, उपरोक्त सभी आपके करेक्ट हो जाते हैं। और यहाँ हम देखेंगे जो आपका D M S R D की फुल फॉर्म है, यहाँ भी आपसे जो है क्वेश्चन बनते हैं। Defence material and store research and development establishment, ठीक है, हिंदी में कहेंगे रक्षा सामग्री भंडार और अनुसंधान एवं विकास प्रतिष्ठान, यानी D M S R D E. बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर इकसठ के बारे में। निम्न कथनों पर आपको विचार करना है और पहला कथन आपका हो जाता है, पंचायती राज विभाग की प्रस्तावित उत्तर प्रदेश मातृभूमि योजना का शुभारंभ जुलाई 2023 में किया गया है, तो ये तो आपका करेक्ट हो जाता है। जुलाई 2023 में प्रारंभ की गई है ये योजना, उत्तर प्रदेश मातृभूमि योजना। दूसरा पॉइंट हो जाता है, उत्तर प्रदेश के निवासी अपने गांव में अपने बुजुर्गों की याद में सार्वजनिक निर्माण करा सकेंगे, ठीक है, तो इसलिए तो जो है इस योजना को लाया गया है। तो दोनों आपके करेक्ट हो जाते हैं और दोनों आपके दिए गए हैं आपके ऑप्शन नंबर सी में। बात करेंगे क्वेश्चन नंबर बासठ के बारे में। उत्तर प्रदेश के बनारस हिंदू विश्वविद्यालय को इंडिया रैंकिंग 2023 में कौन सा स्थान मिला है? बात की गई है बीएचयू के बारे में। बीएचयू को मिला है आपका पांचवा स्थान इंडिया रैंकिंग 2023 में। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर तिरसठ के बारे में। हाल ही में मिशन नंद बाबा योजना भारत के किस राज्य के द्वारा शुरू की गई है? तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाता है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के द्वारा मिशन नंद बाबा योजना की शुरुआत की गई। बात करेंगे क्वेश्चन नंबर चौंसठ के बारे में। विचार करने के लिए जो है क्वेश्चन आपको दे दिया गया है और पहला पॉइंट आपका क्या हो जाता है ये आपको देख लेना है। उत्तर प्रदेश के सभी कमिश्नर पर सैनिक स्कूल खोला जाएगा, तो ये तो आपका करेक्ट हो जाता है। सभी जो है आपके कमिश्नरी हैं उन पर सैनिक स्कूल खोला जाएगा। इस प्रस्ताव पर रक्षा मंत्रालय ने अपनी सहमति दे दी है, ये भी आपका करेक्ट हो जाएगा। सैनिक स्कूल को खोलने के लिए रस, रक्षा जो मंत्रालय इसकी सहमति जरूरी हो जाती है। पूरे भारत में रक्षा मंत्रालय के 25 सैनिक स्कूल हैं, ये भी आपका करेक्ट हो जाता है। 25 स्कूल हो जाते हैं पूरे जो है आपके भारत में। और इन सभी स्कूलों को पीपीपी यानी प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप के मॉडल के आधार पर खोला जाएगा, ये भी आपका करेक्ट हो जाता है। और आपके चारों जो हैं इस पर करेक्ट हो जाते हैं और चारों करेक्ट दिए गए हैं आपके ऑप्शन नंबर सी में। और चलिए बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर पैंसठ के बारे में। उत्तर प्रदेश के कितने कवियों को गोपाल दास नीरज स्मृति पुरस्कार से सम्मानित किए जाने की घोषणा की गई है? कौन सा पुरस्कार हो जाता है? गोपाल दास नीरज स्मृति पुरस्कार हो जाता है। कितने कवियों को जो है सम्मानित किया जाएगा? तो इसमें आपके पांच कवियों को सम्मानित किया जाएगा।
बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर छियासठ के बारे में। किस प्रदेश में सुपर स्टेट हाईवे बनाने के लिए केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी की सहमति मिल गई है? इसका भी करेक्ट आंसर आपका हो जाता है उत्तर प्रदेश। कौन से हाईवे हो जाएंगे? सुपर स्टेट हाईवे हो जाते हैं। बात कर लेते हैं सिक्सटी सेवन के बारे में। उत्तर प्रदेश के किस जिले में हरियाणा के पलवल तक ग्रीन फील्ड हाईवे का निर्माण किया जाएगा? हरियाणा के पलवल तक किया जाना है, उत्तर प्रदेश के किस जिले से किया जाना है ये आपको बताना है। और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है अलीगढ़ से। उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ से हरियाणा के पलवल तक ग्रीनफील्ड हाईवे का निर्माण किया जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर अड़सठ के बारे में। उत्तर प्रदेश का पहला हेरिटेज पार्क व रेल कोच रेस्टोरेंट कहाँ खोला गया है? और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है आगरा में। आगरा में खोला गया है पहला, पहला हो जाता है इसलिए इम्पोर्टेंट भी हो जाता है। बात कर लेते हैं सिक्सटी नाइन के बारे में। किसकी अध्यक्षता में निर्णय लिया गया है कि दो हज़ार इक्कीस का गांधी शांति पुरस्कार गीता प्रेस गोरखपुर को प्रदान किया जाएगा? किसकी अध्यक्षता में ये निर्णय लिया गया है? और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में निर्णय लिया गया है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सत्तर के बारे में। उत्तर प्रदेश प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड की रिपोर्ट में किस शहर को गंगा को सबसे प्रदूषित बताया गया है? किस शहर में गंगा सबसे प्रदूषित है ये आपको बताना है। और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है कानपुर। कानपुर में सबसे प्रदूषित गंगा हो जाती है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर हो जाता है हमारा इकहत्तर, और इसमें आपको टोटल जो मिलने वाले हैं दो सौ बीस प्लस क्वेश्चन आपको मिलने वाले हैं। बात कर लेते हैं इकहत्तर के बारे में। प्रदेश में दीदी, प्रदेश में शक्ति दीदी अभियान शुरू किया गया है। ये आपका हो जाता है ये, यानी महिलाओं के साथ होने वाले अपराधों में कमी लाने के लिए शक्ति दीदी अभियान की शुरुआत की गई है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर बहत्तर के बारे में। उत्तर प्रदेश में किसके द्वारा हर्बल एंटीबायोटिक तैयार किया गया है ये आपको बताना है। हर्बल एंटीबायोटिक तैयार किया गया है और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है I M S B H U के द्वारा। सेवेंटी थ्री के बारे में। उत्तर प्रदेश का पहला कैनाइन सेंटर कहाँ स्थापित किया जा रहा है ये आपको बताना है। कैनाइन सेंटर की बात की गई है और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है बरेली में। और कैनाइन सेंटर क्या हो जाता है तो ये आपका हो जाता है कुत्तों के व्यवहार और उनसे संबंधित बीमारियों का अध्ययन करने के लिए देश में पहला कैनाइन सेंटर बरेली में बनाया जा रहा है। बात कर लेते हैं सेवेंटी फोर के बारे में। लखनऊ की सौम्या मिश्रा के निर्देशन में कहाँ पर मिलेट मेला और स्वराज स्वतंत्रता की गाथा का आयोजन किया गया है? और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है कनाडा में।
बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर पिछहत्तर के बारे में। हाल ही में उत्तर प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन का निदेशक किसको बनाया गया है, ये आपको बताना है। इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाता है देवेंद्र सिंह चौहान को। बात कर लेते हैं सेवेंटी सिक्स के बारे में। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा सीआरपीएफ असिस्टेंट कमांडेंट अमित कुमार को शौर्य चक्र से सम्मानित किया गया है। वह उत्तर प्रदेश के किस जिले के रहने वाले हो जाते हैं? जो आपके अमित कुमार जी हैं, ये आपके मेरठ के रहने वाले हो जाते हैं। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सतहत्तर के बारे में। हाल ही में आई एक रिपोर्ट के अनुसार ग्रामीण परिवारों को सबसे अधिक नल कनेक्शन देने में उत्तर प्रदेश अब महाराष्ट्र को पछाड़ते हुए कौन से नंबर पर आ गया है, ये आपको बताना है। उत्तर प्रदेश ये आपका दूसरे नंबर पर आ गया है महाराष्ट्र को पछाड़ते हुए ग्रामीण परिवारों को अधिक नल कनेक्शन देने के मामले में। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर अठहत्तर के बारे में। Pharmaceutical research and innovation institute की स्थापना कहाँ की जा रही है, ये आपको बताना है और इसका भी करेक्ट आंसर आपका हो जाता है उत्तर प्रदेश में। Pharmaceutical research and innovation institute की स्थापना उत्तर प्रदेश में की जा रही है। सेवेंटी नाइन की बात की गई है, नोएडा की तर्ज पर बसाया जाएगा, तो नोएडा की तर्ज पर किसको बसाया जाएगा? तो नोएडा की तर्ज पर आपका अलीगढ़ को बसाया जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर अस्सी के बारे में। दो हज़ार तेईस में उत्तर प्रदेश चीनी का निर्यात शीर्ष निर्यातक राज्य बन गया है, तो ये तो आपका करेक्ट हो जाता है। दो हज़ार तेईस में चीनी का शीर्ष निर्यातक आपका उत्तर प्रदेश बन जाता है। इससे पहले महाराष्ट्र शीर्ष स्थान पर था, ये भी आपका करेक्ट हो जाता है। इससे पहले आपका महाराष्ट्र शीर्ष स्थान पर हुआ करता था और दो हज़ार तेईस में ये आंकड़े उत्तर प्रदेश ने चेंज कर दिए हैं और इसलिए जो है आपके सभी सही हो जाते हैं। बात कर लेते हैं एट्टी वन के बारे में। निम्न कथनों पर आपको विचार करना है और पहला कथन देख लेते हैं, श्री रामचरितमानस अब विश्व का सबसे लंबा गीत बन चुका है, तो ये तो आपका करेक्ट हो जाता है। विश्व का सबसे लंबा गीत आपका बन चुका है श्री रामचरितमानस। और उत्तर प्रदेश के बनारस जनपद के डॉक्टर जगदीश पिल्लई ने एक सौ अड़तीस घंटे इकतालीस मिनट बीस सेकंड श्री रामचरित मानस गीत को गाया है, तो ये भी आपका करेक्ट हो जाता है। ठीक है, दोनों आपके करेक्ट हो जाते हैं और दोनों करेक्ट दिए गए हैं आपके ऑप्शन नंबर सी में। ये नाम भी आपको याद रखना है किसके द्वारा इसको गाया गया है। किस संस्थान के द्वारा ग्रीन एनर्जी पर अपनी तरह का देश का पहला महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट दिया है जो जमीन के अंदर कोयले को मीथेन में परिवर्तित करने का कार्य करेगा। ये देश का पहला हो जाता है, इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। जहाँ भी आपका पहला वर्ड आ जाता है वो अपने आप में इंपॉर्टेंट हो जाता है। और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है आईआईटी वाराणसी। बात कर लेते हैं एट्टी थ्री के बारे में। डिजिटल लेन देन को बढ़ावा देने के लिए समर्थ अभियान का संबंध किस राज्य से हो जाता है, ये आपको बताना है। समर्थ अभियान की बात की गई है और इसका जो संबंध है ये आपका उत्तर प्रदेश से हो जाता है।
बात कर लेते हैं 84 के बारे में। विचार करने के लिए आपका क्वेश्चन दिया गया है और इस तरह के क्वेश्चन जो है सबसे ज़्यादा आपकी परीक्षा में पूछे जाते हैं, आपको कंफ्यूज करने के लिए और आपका टाइम किल करने के लिए। पहले कथन के बारे में बात करते हैं। बरेली के जमात रजा मुस्तफ़ा के राष्ट्रीय महासचिव फरमान हसन खां को भारतीय गौरव रत्न से सम्मानित किया गया है, तो ये तो आपका करेक्ट हो जाता है। भारत गौरव रत्न से सम्मानित किया गया है फरमान हसन खां को और यह पुरस्कार भारत सरकार की मिनिस्ट्री ऑफ कॉरपोरेट अफेयर्स की ओर से दिया गया है, तो ये भी आपका करेक्ट हो जाता है। यहाँ भी आपके दिए गए हैं, दोनों आपके करेक्ट हो जाते हैं और दोनों आपके करेक्ट दिए गए हैं आपके ऑप्शन नंबर सी में। और इस करंट अफेयर की अगर आपको डिटेल वाली क्लास लेनी है तो आप हमारे चैनल पर विजिट करेंगे, वहाँ आपको Uttar Pradesh special current affair के नाम से प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहाँ आपको डिटेल वाइज सभी करंट अफेयर आपको मिल जाएगा उत्तर प्रदेश का। बात कर लेते हैं 85 के बारे में। अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत उत्तर प्रदेश के किस जिले के पांच रेलवे स्टेशनों को एयरपोर्ट जैसी सुविधाएं मिलेंगी? वो कौन सा जिला हो जाएगा जिसको एयरपोर्ट जैसी सुविधाएं मिलेंगी? तो वो आपका गोंडा जिला हो जाता है। बात कर लेते हैं 86 के बारे में। प्रोजेक्ट अलंकार के बारे में आपको विचार करना है, कौन कौन से इनमें से सही हो जाते हैं। आपसे पूछा गया सही कथन पर आपको विचार करना है। इस प्रोजेक्ट अलंकार के तहत वाराणसी जिले के सात राज्य के स्कूलों और इंटरमीडिएट स्कूलों में कारपोरेट स्कूलों जैसी सुविधाएं मुहैया कराई जाएंगी, तभी तो इस प्रोजेक्ट को लॉन्च किया गया है। बात कर लेते हैं दूसरे कथन के बारे में। इसके लिए माध्यमिक शिक्षा परिषद की ओर से पाँच करोड़ की धनराशि जारी कर दी गई है, तो ये आपका गलत हो जाता है। यहाँ आपका पाँच करोड़ की धनराशि जारी नहीं की गई है, यहाँ आपको दी गई है दो करोड़ की धनराशि। ठीक है, दो करोड़ की धनराशि जारी कर दी गई है माध्यमिक शिक्षा परिषद की ओर से, और इस हिसाब से आपका एक जो है ये करेक्ट हो जाता है, केवल एक आपका सही हो जाता है और बाकी आपके गलत हो जाते हैं। बात कर लेते हैं सत्तासी के बारे में। नाबार्ड और उत्तर प्रदेश सरकार के सहयोग से वर्ष 2023 में उत्तर प्रदेश के कितने उत्पादों को जीआई टैग मिला है, ये आपको बताना है। जीआई टैग की बात की गई है, कितने उत्पादों को मिला है, तो इसमें टोटल हो जाते हैं आपके ग्यारह ग्यारह उत्पादों को जीआई टैग मिला है 2023 में। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर अठासी के बारे में। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री द्वारा बायो सीएनजी प्लांट का शिलान्यास किया गया है, ये कहाँ किया गया है ये आपको बताना है। और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है गोरखपुर में। गोरखपुर में मुख्यमंत्री के द्वारा बायो सीएनजी प्लांट का शिलान्यास किया गया है। बात कर लेते हैं 89 के बारे में। भारत निर्वाचन आयोग ने उत्तर प्रदेश में किस पार्टी का राज्य स्तरीय पार्टी का दर्जा छीन लिया है? ये हो जाता है आपका राष्ट्रीय लोकदल। राष्ट्रीय लोकदल जो है इससे उत्तर प्रदेश में राज्य स्तरीय पार्टी का दर्जा छीन लिया गया है।
बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 90 के बारे में। अप्रैल 2023 में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा उत्तर प्रदेश की कितनी ग्राम पंचायतों को राष्ट्रीय पंचायत पुरस्कार 2023 प्रदान किया गया है, ये आपको बताना है। और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है दो पंचायतों को राष्ट्रीय पंचायत पुरस्कार से सम्मानित किया गया है राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 91 के बारे में। उत्तर प्रदेश में पीएम मित्र मेगा टेक्सटाइल पार्क का शुभारंभ किया गया है, ये कहाँ किया गया है ये आपको बताना है। इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका लखनऊ और हरदोई हो जाता है। पीएम मित्र मेगा टेक्सटाइल पार्क का शुभारंभ किया गया है लखनऊ और हरदोई में। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 90 के बारे में। उत्तर प्रदेश का पहला महिला विश्वविद्यालय बनाया जा रहा है, ये भी आपका पहला हो जाता है, इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये कहाँ बनाया जा रहा है? तो ये भी आपका गोरखपुर में बनाया जा रहा है। उत्तर प्रदेश का पहला महिला विश्वविद्यालय ये आपका गोरखपुर में बनाया जा रहा है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 93 के बारे में। निम्न कथनों पर आपको विचार करना, सत्य कथन का आपको चयन करना है। उत्तर प्रदेश के वाराणसी में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम बनाया जाएगा। उत्तर प्रदेश के वाराणसी में, तो ये तो आपका करेक्ट हो जाता है, ठीक है, इसकी घोषणा कर दी गई है मुख्यमंत्री के द्वारा। यह स्टेडियम पीपी मॉडल पर आधारित होगा, यानी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के अंतर्गत आएगा, तो ये भी आपका सही हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में जो है ज़्यादातर काम अब पीपीपी मॉडल पर आधारित हो जाएंगे। बात कर लेते हैं, स्टेडियम में साठ हज़ार दर्शकों के बैठने की व्यवस्था होगी, तो ये आपका हो जाता है गलत। इसमें साठ हज़ार दर्शकों की क्षमता नहीं होगी, इसमें केवल आपका तीस हज़ार दर्शकों के बैठने की क्षमता हो जाएगी, ठीक है। आपका एक और दो करेक्ट हो जाता है और एक दो दिए गए हैं आपके ऑप्शन नंबर ए में। बात कर लेते हैं 94 के बारे में। भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण के चेयरमैन के बयान में कहा गया है कि काशी में भी अब वाटर टैक्सी चलाई जाएगी। देश की पहली वाटर मेट्रो किस राज्य में चलाई गई थी, ये आपको बताना है। जिसकी तर्ज पर काशी में चलाई जानी है, तो पहली किस राज्य में चलाई गई थी? तो पहली आपकी चलाई गई थी केरल में, ठीक है। और उसी की तर्ज पर अब काशी में भी वाटर टैक्सी चलाई जाएगी। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 95 के बारे में। अमेरिकन एकेडमिक न्यूरोलॉजी द्वारा ए एन अवार्ड 2023 से डॉक्टर अभिषेक पाठक और डॉक्टर आनंद को सम्मानित किया गया है। ये किस संस्थान से जुड़े हैं, ये आपको बताना है। तो ये आपके हो जाते हैं बी एच यू से संबंधित, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय से जुड़े हुए हैं आपके अभिषेक पाठक और डॉक्टर आनंद। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 96 के बारे में और कस्तूरबा विद्यालय के चर्चा में होने के कारणों पर आपको विचार करना है। कस्तूरबा गांधी विश्वविद्यालय जो है ये चर्चाओं में क्यों है, ये चर्चाओं में क्यों है, बात कर लेते हैं।
और उत्तर प्रदेश के कस्तूरबा विद्यालय में सभी पुरुष कार्मिकों को हटाया जाएगा, तो ये आपका करेक्ट हो जाता है, इसलिए जो है ये चर्चाओं में रहा है काफ़ी दिनों तक। वर्तमान में उत्तर प्रदेश में 746 कस्तूरबा आवासीय विद्यालय, आवासीय बालिका विद्यालय ये संचालित हैं, ये भी आपका करेक्ट हो जाता है। और इन, इन सभी विद्यालयों में 2023-24 के शैक्षिक सत्र के लिए महिला कार्मिकों की नियुक्ति के निर्देश दे दिए गए हैं, तो ये भी आपका करेक्ट हो जाता है। चर्चाओं में क्यों रहा है? पुरुष कार्मिकों को हटाया जाएगा। 746 कस्तूरबा आवासीय बालिका विद्यालय हो जाते हैं उत्तर प्रदेश में, और नए महिला कार्मिकों की नियुक्ति के निर्देश भी दे दिए गए हैं, तो तीनों आपके जो है करेक्ट हो जाते हैं और तीनों दिए गए हैं आपके सभी सत्य हो जाते हैं। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 97 के बारे में। लखनऊ में आयोजित गन्ना किसानों के वृद्ध लाभ के लिए कार्यशाला में उनके बीच इसके शुगर मिल एसोसिएशन और किसके बीच समझौता हुआ है, ये आपको बताना है। और ये हो जाता है आपका विश्व बैंक। प्रदेश के शुगर मिल एसोसिएशन और विश्व बैंक के बीच समझौता हुआ है किसानों को वृद्ध लाभ देने के लिए। बात कर लेते हैं 98 के बारे में। अटल बिहारी वाजपेयी पावरलूम विद्युत फ्लैट रेट योजना किस राज्य में संचालित की जा रही है? यहाँ हम बात कर रहे हैं उत्तर प्रदेश करंट अफेयर की, तो उत्तर प्रदेश ही इसका जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 99 के बारे में। वर्ष 2023-24 में उत्तर प्रदेश सरकार ने गेहूं खरीद नीति के तहत गेहूं का मूल्य प्रति क्विंटल की दर से क्या रखने का निर्णय लिया है, ये आपको बताना है। क्या हो जाएगा 2023-24 में गेहूं का मूल्य जो सरकार के द्वारा निर्धारित किया गया है, और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका इक्कीस सौ पच्चीस रुपये हो जाता है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 100 के बारे में। क्वेश्चन हमारे 100 जो है पूरे हो जाते हैं। उत्तर प्रदेश में नोएडा के साथ साथ गोरखपुर में भी अब फिल्म सिटी खोलने की तैयारी चल रही है, तो ये तो आपका करेक्ट हो जाता है। गोरखपुर में भी अब फिल्म सिटी खोली जाएगी नोएडा के साथ साथ। फिल्म सिटी के लिए मुंबई के कारोबारी अतुल गर्ग ने प्रदेश सरकार के साथ एमओयू किया है, तो ये भी आपका करेक्ट हो जाता है। एमओयू किया गया है आपका अतुल गर्ग के साथ, जो आपके मुंबई के कारोबारी हो जाते हैं। प्रदेश में अतुल गर्ग के द्वारा 500 करोड़ रुपए का निवेश किया गया है, तो ये भी आपका करेक्ट हो जाता है। अतुल गर्ग के द्वारा 500 करोड़ रुपए का निवेश किया गया है और ये आपके मुंबई के हो जाते हैं और फिल्म सिटी खोली जाएगी आपकी गोरखपुर में। तीनों आपके करेक्ट हो जाते हैं और तीनों आपके दिए गए हैं आपके ऑप्शन नंबर सी में। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 101 के बारे में। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्रियों में सबसे ज़्यादा समय तक पद पर बने रहने वाले मुख्यमंत्री कौन हो गए हैं? तो ये हो जाते हैं आपके योगी आदित्यनाथ। योगी आदित्यनाथ मुख्यमंत्रियों में सबसे ज़्यादा लंबे समय तक अपने पद पर बने रहने वाले मुख्यमंत्री हो जाते हैं। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हैं, ठीक है। और इस वीडियो की फ्री पीडीएफ पाने के लिए आप हमारे Telegram चैनल से जुड़ सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
बात कर लेते हैं 102 के बारे में। वर्ष 2023 में उत्तर प्रदेश की सरकार के द्वारा प्रदेश के चार जिलों में किस जाति को एसटी का दर्जा दिया गया है? एसटी का दर्जा दिया गया है, किसको दिया गया है ये आपको बताना है। और ये आपकी हो जाती है गोंड जनजाति, जिसको एसटी का दर्जा दिया गया है आपका चार जिलों में उत्तर प्रदेश के। बात कर लेते हैं 103 के बारे में। उत्तर प्रदेश विधान भवन पर विचार कीजिए। उत्तर प्रदेश विधान भवन के बारे में विचार करना है और पहला पॉइंट हमारा हो जाता है सेंट्रल विस्टा की तर्ज पर उत्तर प्रदेश के विधान भवन बनाया जाएगा। तो उत्तर प्रदेश में विधान भवन बनाया जाना है सेंट्रल विस्टा की तर्ज पर, ये आपका करेक्ट हो जाता है। 2027 तक नए विधान भवन को पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है, ये भी आपका करेक्ट हो जाता है। यहाँ से क्वेश्चन बनेगा ये कब तक जो है इसका लक्ष्य रखा गया है। विधान भवन के लिए प्रारंभिक तौर पर पचास करोड़ रुपये का जो है बजट रखा गया है, तो ये भी आपका करेक्ट हो जाता है। पचास करोड़ रुपये का रखिया लक्ष्य जो है आपका प्रारंभिक तौर पर रखा गया है। और इस तरह से तीनों आपके करेक्ट हो जाते हैं और तीनों आपके दिए गए हैं आपके ऑप्शन नंबर सी में, तीनों आपके करेक्ट हो जाते हैं। बात कर लेते हैं 104 के बारे में। पंचायती राज विभाग उत्तर प्रदेश के द्वारा प्रदेश के किस जनपद में ग्रामीण लर्निंग सेंटर बनाए जाने को मंजूरी मिल गई है? ग्रामीण लर्निंग सेंटर बनाए जाएंगे, ये कहाँ बनाए जाएंगे? तो ये आपके बनाए जाएंगे बरेली में। ग्रामीण लर्निंग सेंटर बरेली में बनाए जाने को मंजूरी मिल गई है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 105 के बारे में। विचार आपको करना है, विचार से जो है सबसे ज़्यादा आपकी परीक्षा में आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और ये आपके टाइम किल करने के लिए इस तरह के क्वेश्चन आपको दिए जाते हैं। और बात कर लेते हैं पहले कथन के बारे में। उत्तर प्रदेश की पहली खेल नीति 2023 को हरी झंडी मिल गई है, तो ये आपका करेक्ट हो जाता है। हरी झंडी मिल गई है पहली खेल नीति को। भारतीय खेल प्राधिकरण की तर्ज पर अब राज्य खेल प्राधिकरण का गठन किया जाएगा, ये भी आपका करेक्ट हो जाता है। प्रदेश में 10 करोड़ रुपए की मदद से राज्य खेल विकास कोष का जो है ये बनाया जाएगा, राज्य खेल विकास कोष, तो ये भी आपका करेक्ट हो जाता है। ठीक है, तीनों आपके करेक्ट हो जाते हैं और तीनों करेक्ट दिए गए हैं आपके उपरोक्त सभी जो है ये करेक्ट हो जाते हैं। बात कर लेते हैं 106 के बारे में। उत्तर प्रदेश में नई वाहन स्क्रैप पॉलिसी 2023 के अंतर्गत कितने साल पुराने सरकारी वाहनों की स्क्रैपिंग की जाएगी? और इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाता है 15 साल पुराने सरकारी वाहनों की स्क्रैपिंग की जाएगी। बात कर लेते हैं 107 के बारे में। उत्तर प्रदेश सरकार ने प्रदेश में कितने निजी विश्वविद्यालय को खोलने के लिए आशय पत्र जारी कर दिया गया है? आशय पत्र जारी कर दिया है, तो ये हो जाता है आपका चार विश्वविद्यालय खोलने के लिए। चार विश्वविद्यालय खोलने के लिए उत्तर प्रदेश में आशय पत्र को जारी कर दिया गया है।
बात कर लेते हैं 108 के बारे में। इलाहाबाद विश्वविद्यालय के संगठक कॉलेज यूइंग क्रिश्चियन महाविद्यालय में संस्कृत विभाग के अध्यक्ष डॉक्टर अरुण मिश्र ने संस्कृत सीखने के लिए ऑनलाइन गेम ऐप बनाया है। क्या नाम हो जाता है इसका? तो इसका नाम हो जाता है आपका शास्त्रार्थ ऐप। ठीक है, ये बनाया गया है आपका संस्कृत को सीखने के लिए। बात करेंगे 109 के बारे में। यूपी में मेगा टेक्सटाइल पार्क को मंजूरी दी गई है। ये कहाँ दी गई है? मेगा टेक्सटाइल पार्क यूपी में बनाया जाना है और ये यूपी के हरदोई जिले में बनाया जाएगा मेगा टेक्सटाइल पार्क। बात कर लेते हैं 110 के बारे में। उत्तर प्रदेश में प्राइमरी विद्यालय को निपुण विद्यालय का दर्जा हासिल करना होगा, ये आपका करेक्ट हो जाता है। निपुण विद्यालय का दर्जा हासिल करना होगा उत्तर प्रदेश के प्राइमरी विद्यालयों को। इसके द्वारा विद्यालयों में 100% उपस्थिति का लक्ष्य रखा गया है, तो ये भी आपका करेक्ट हो जाता है। इस हिसाब से आपके दोनों करेक्ट हो जाएंगे। बात करेंगे 111 के बारे में। उत्तर प्रदेश सरकार ने जेलों में क्षमता से अधिक बंदियों की संख्या को देखते हुए कितने नए हाईटेक कारागार बनाने का निर्णय लिया है? कितने हाईटेक कारागार बनाए जाएंगे? तो 11 नए हाईटेक कारागार बनाने का निर्णय लिया गया है उत्तर प्रदेश की सरकार के द्वारा। बात करेंगे 112 के बारे में। All India police athletic championship का उद्घाटन किया गया है। ये कहाँ किया गया है ये आपको बताना है। इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाता है लखनऊ में। All India police athletic championship का उद्घाटन लखनऊ में किया गया है। बात करेंगे 113 के बारे में। एशियंट मोमेंट्स प्रिजर्वेशन एक्ट 1904 की धारा 3 के तहत प्रदेश सरकार के द्वारा कितने स्थलों को संरक्षित घोषित किया गया है? कितने स्थलों को संरक्षित घोषित किया गया है? और ये आपके हो जाते हैं 18 स्थल। 18 स्थलों को संरक्षित घोषित किया गया है। बात कर लेते हैं 114 के बारे में। वन वर्ल्ड टीबी समिट 2023 का उद्घाटन किया गया है। ये किसके द्वारा किया गया है ये आपको बताना है। और ये आपका हो जाता है नरेंद्र मोदी के द्वारा वन वर्ल्ड टीबी समिट 2023 का उद्घाटन किया गया है। बात करेंगे 115 के बारे में। प्रदेश के टाइगर रिजर्व को कंजर्वेशन एश्योर टाइगर स्टैंडर्ड का दर्जा मिला है। यह किस टाइगर रिजर्व को मिला है? और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका पीलीभीत टाइगर रिजर्व हो जाता है। ठीक है, इसको जो है कंजर्वेशन एश्योर टाइगर स्टैंडर्ड का दर्जा मिला है। बात कर लेते हैं 116 के बारे में। विचार करने के लिए आपको क्वेश्चन दे दिया गया है। मार्च 2023 में घोषणा की गई है कि उत्तर प्रदेश में मनरेगा मजदूरी में इजाफा किया जाएगा, तो ये तो आपका करेक्ट हो जाता है। मनरेगा मजदूरी को 2013 की जगह अब 230 रुपये कर दिया गया है, तो ये भी आपका करेक्ट हो जाता है। पहले 2013 रुपये मिलते थे, अब 2030 रुपये मिला करेंगे मनरेगा में। तो दोनों आपके जो हैं ये करेक्ट हो जाते हैं।
बात कर लेते हैं 117 के बारे में। हाल ही में मशीन लर्निंग वाला रोबोट तैयार किया जाएगा। मशीन लर्निंग वाला रोबोट तैयार किया गया है, किसके द्वारा तैयार किया गया है? और ये आपका ए के टी यू लखनऊ के द्वारा मशीन लर्निंग वाला रोबोट तैयार किया गया है। बात करेंगे 118 के बारे में। नल कनेक्शन देने में, नल कनेक्शन देने के मामले में उत्तर प्रदेश का देश में कौन सा स्थान हो जाता है, ये आपको बताना है। बात करेंगे 119 के बारे में। बुलंदशहर और खुर्जा के कितने गांवों को यीडा में शामिल किया गया है? कितने गांवों को शामिल किया गया है? तो इसमें आपके हो जाते हैं 55 गांव। बुलंदशहर और खुर्जा के 55 गांवों को यीडा में शामिल किया गया है और यीडा की फुल फॉर्म भी आपसे पूछी जा सकती है। तो ये हो जाता है आपका यमुना एक्सप्रेसवे और इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट अथॉरिटी, ठीक है, ये आपका ईडा हो जाता है, Y E I D A, ये आपका हो जाता है ईडा, ठीक है, ये आपको याद रखना है। इसकी फुल फॉर्म से भी जो है क्वेश्चन बन सकते हैं। बात कर लेते हैं 120 के बारे में। उत्तर प्रदेश में सोलर प्लांट स्थापित करने के लिए सतलुज जल विद्युत वितरण निगम लिमिटेड ने प्रदेश के किस जनपद के साथ एमओयू किया है? कौन सा जनपद हो जाता है जिसके साथ एमओयू है? तो ये आपका कानपुर हो जाता है। बात कर लेते हैं 121 के बारे में। उत्तर प्रदेश में भारतीय खेल प्राधिकरण के राष्ट्रीय उत्कृष्टता केंद्र में खेल से संबंधित बुनियादी ढांचे का उद्घाटन किया गया है। तो ये आपका हो जाता है लखनऊ में, लखनऊ में इसका उद्घाटन किया गया है। बात कर लेते हैं 122 के बारे में। यूपी ग्लोबल इन्वेस्टर समिट 2023 का आयोजन किया गया है, ये कहाँ किया गया है ये आपको बताना है और इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाता है लखनऊ में। यूपी ग्लोबल इन्वेस्टर समिट 2023 का आयोजन लखनऊ में किया गया है। बात कर लेते हैं 123 के बारे में। जी ट्वेंटी सम्मेलन के दौरान डिजिटल इंडिया की झलक दिखाने के लिए प्रदर्शनी का आयोजन किया गया है। तो ये भी आपका लखनऊ हो जाता है, जहां डिजिटल इंडिया की झलक दिखाने के लिए प्रदर्शनी का आयोजन किया गया है। बात कर लेते हैं 124 के बारे में। विचार आपको करना है। उत्तर प्रदेश के आंवला और फूलपुर में इफ्को के नैनो यूरिया संयंत्रों का उद्घाटन किया गया है। तो ये तो आपका करेक्ट हो जाता है। यह उद्घाटन केंद्रीय रसायन और उर्वरक मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया के द्वारा किया गया है। तो ये भी आपका करेक्ट हो जाता है। इनके द्वारा जो है इसका उद्घाटन किया गया है और इसका उद्देश्य किसानों की आय में वृद्धि करना है। तो ये भी बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। तीनों आपके सही हो जाएंगे और तीनों आपके सही दिखाए गए हैं ऑप्शन नंबर सी में। बात कर लेते हैं 125 के बारे में। हाल ही में मुख्यमंत्री सड़क सुधार योजना को लागू किया गया है, ये कहाँ लागू किया गया है? इसका करेक्ट आंसर आ जाता है उत्तर प्रदेश में। बात कर लेते हैं 126 के बारे में। उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा पूर्वांचल की शान सम्मान से किसको सम्मानित नहीं किया गया है? ये आपसे पूछा गया किसको सम्मानित नहीं किया गया है।
और इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाता है गजेंद्र लखनवी को। राम मोहन पाठक को सम्मानित किया गया है, इम्तियाज़ अली को भी किया गया है और आपके शेरपुरिया को भी किया गया है, लेकिन गजेंद्र लखनवी को आपको सम्मिलित नहीं, सम्मानित नहीं किया गया है। बात कर लेते हैं 127 के बारे में। उत्तर प्रदेश के किस जिले की पांच ऐतिहासिक इमारतों को हेरिटेज होटल बनाया जाएगा? किसको बनाया जाएगा? पांच इमारतों को कौन से जिले की हो जाती हैं? तो ये आपकी लखनऊ की पांच इमारतें हो जाती हैं जिनको हेरिटेज होटल बनाया जाएगा। बात कर लेते हैं 128 के बारे में। उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा प्रदेश में कितने राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों को अपग्रेड करने का निर्णय लिया गया है? कितनी आईटीआई को अपग्रेड किया जाएगा? तो ये आपकी 150 आईटीआई को अपग्रेड करने का निर्णय लिया गया है। बात कर लेते हैं 129 के बारे में। राजीव रघुवंशी को देश के नए ड्रग कंट्रोलर जनरल यानी डीसीजीआई के रूप में नियुक्त किया गया है। यह कहाँ से संबंधित हो जाते हैं? तो ये आपके बलिया जिले से संबंधित हो जाते हैं, जो नए ड्रग कंट्रोलर जनरल डीसीजीआई बनाए गए हैं। बात कर लेते हैं 130 के बारे में। उत्तर प्रदेश में हाईटेक मिलिट्री अस्पताल का निर्माण किया जाएगा। ये कहाँ किया जाएगा, किस किस जनपद में जो है ये किया जाएगा, ये आपको बताना है। इसका निर्माण मेरठ व लखनऊ में किया जाना है, ठीक है। और मेरठ में जो है इसकी तैयारी अभी शुरू कर दी गई हैं। बात कर लेते हैं 131 के बारे में। इंडो इजराइल ट्रॉमा कोर्स पर विचार करना है, इंडो इजराइल ट्रॉमा कोर्स पर। बात करेंगे पहले कथन के बारे में। वाराणसी के बीएचयू में दूसरों इंडो इजराइल ट्रॉमा कोर्स का आयोजन किया गया है, तो ये तो आपका करेक्ट हो जाता है, ये बीएचयू में किया गया है। इसके लिए इजराइल से पाँच सदस्यीय टीम, चिकित्सा टीम को बुलाया गया है, तो ये भी आपका करेक्ट हो जाता है। इजराइल से पाँच सदस्यीय टीम को जो है बुलाया गया है और इसके अंतर्गत मरीजों के इलाज व जांच आदि की व्यवस्थाओं की जानकारी ली जाएगी, तो ये भी आपका करेक्ट हो जाता है, इसीलिए तो इनको बुलाया गया है। तो आपके तीनों करेक्ट हो जाते हैं और तीनों करेक्ट दिए गए हैं आपके ऑप्शन नंबर सी में, सभी आपके करेक्ट हो जाते हैं। बात करेंगे 132 के बारे में। हाल ही में केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री यानी नितिन गडकरी ने उत्तर प्रदेश के किस जनपद में सात राष्ट्रीय राजमार्गों का उद्घाटन किया है, ये आपको बताना है। और इसका करेक्ट आंसर हो जाता है आपका बलिया में। बलिया में नितिन गडकरी के द्वारा सात राष्ट्रीय राजमार्गों का उद्घाटन किया गया है। 133 की बात करेंगे। देश का पहला रोपवे ट्रांसपोर्ट जिसकी लागत 200 करोड़ रुपए है, उत्तर प्रदेश के किस जनपद में बनाया जाएगा, ये आपको बताना है। और इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाता है बनारस में। बनारस में देश का पहला हो जाता है, इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। देश का पहला रोपवे ट्रांसपोर्ट जिसकी लागत 200 करोड़ रुपए बनाया जाएगा बनारस में। बात कर लेते हैं किस राज्य की तर्ज पर अब उत्तर प्रदेश की सरकार ने खेती का सर्वे कराने का निर्णय लिया गया है, तो ये आपका हो जाता है कर्नाटक की तर्ज पर। कर्नाटक की तर्ज पर अब खेती का सर्वे कराएगी उत्तर प्रदेश की सरकार।
बात कर लेते हैं 135 के बारे में। प्रदेश के माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के आदेश अनुसार अब शहरों में निजी स्कूलों को खोलने के लिए कितने वर्ग मीटर भूमि होना अनिवार्य कर दिया गया है। बात की गई है आपकी शहरों में, तो शहरों में कम से कम आपकी हो जानी चाहिए 3000 वर्ग मीटर जगह और गाँवों में इसको जो है 6000 वर्ग मीटर कर दिया गया है। ठीक है, गाँव में आपकी 6000 वर्ग मीटर जगह होगी तभी जो है आप स्कूल खोल सकते हैं। बात कर लेते हैं 136 के बारे में। भारत के किस राज्य की सरकार के द्वारा मनरेगा की शत प्रतिशत हाजिरी लगाने के लिए नेशनल मोबाइल मॉनिटरिंग ऐप का इस्तेमाल किए जाने का निर्णय लिया है? तो ये भी आपका उत्तर प्रदेश की सरकार हो जाती है। बात करेंगे 137 के बारे में। प्रदेश में एक सेल्फ सस्टेनेबल मॉडल बनाया जाएगा, तो ये आपका किसके लिए बनाया जाएगा? कुत्तों के लिए, गायों के लिए, बंदरों के लिए या फिर आपका गौशालाओं के लिए? तो इसका जो करेक्ट आंसर गौशालाओं के लिए हो जाता है। बात करेंगे 138 के बारे में। बहुत जल्द देश को कचरे से कोयला बनाने का प्लांट मिलने वाला जा रहा है। यह अभी निर्माणाधीन है और इसका निर्माण किया जा रहा है, किसके द्वारा इसका निर्माण किया जा रहा है? और इसका जो निर्माण है ये आपका बनारस में किया जा रहा है। ठीक है, बनारस में किया जा रहा है आपका जो देश में कचरे से कोयला बनाया जाएगा। बात कर लेते हैं 139 के बारे में। विचार आपको करना है। दक्षायनी पांडे का चयन उनके कार सुरक्षा मॉडल के आधार पर अमेरिका की कैलिफोर्निया के स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में हुआ है, तो ये तो आपका करेक्ट हो जाता है। दक्षायनी पांडे हो जाती हैं, ये आपकी कैलिफोर्निया के स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में इनका जो है एडमिशन हो गया है। यह उत्तर प्रदेश के बागपत जिले के एक गरीब किसान की बेटी हो जाती हैं, तो ये आपका हो जाता है गलत। ये आपकी बागपत जिले की नहीं है, ये आपकी हो जाती है मऊ जिले की। ठीक है, मऊ जिले की ये हो जाती है रहने वाली, और केवल एक आपका करेक्ट हो जाता है और केवल एक दिया गया है आपका ऑप्शन नंबर ए में। बात कर लेते हैं 140 के बारे में। उत्तर प्रदेश की सरकार ने बॉलीवुड के फिल्म निर्देशकों और कलाकारों की वेब सीरीज पर कितने प्रतिशत की सब्सिडी देने की घोषणा की है, ये आपको बताना है। कितने प्रतिशत की सब्सिडी दी जाएगी वेब फिल्मों पर? तो ये आपका हो जाता है पचास प्रतिशत की। पचास प्रतिशत की सब्सिडी दी जाएगी बॉलीवुड फिल्मों के निर्देशकों को। बात कर लेते हैं 141 के बारे में। उत्तर प्रदेश दिवस के उपलक्ष्य में भव्य आयोजन करने के लिए प्रदेश सरकार ने हर जिले को कितने लाख का बजट दिया है, ये आपको बताना है। और ये हो जाएगा आपका 3 लाख का बजट दिया है हर जिले को भव्य आयोजन करने के लिए उत्तर प्रदेश दिवस का। बात कर लेते हैं 142 के बारे में। भारत में रिवर क्रूज पर्यटन को बढ़ावा देने के उद्देश्य से दुनिया का सबसे बड़ा लंबा रिवर क्रूज गंगा विलास का उद्घाटन किया गया है। ये कहाँ से शुरू हुआ है? तो ये आपका वाराणसी से शुरू हो जाता है और ये डिब्रूगढ़ जो है आपका हो जाता है, डिब्रूगढ़ हो जाता है आपका असम में, वहाँ तक ये जाएगा। ठीक है, ये आपको याद रखना है।
वाराणसी से डिब्रूगढ़ तक की जो है ये यात्रा करेगा। बात कर लेते हैं 143 के बारे में। देश के पहले स्पाइनल इंजरी रिहेबिलिटेशन सेंटर को केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने सहमति दे दी है। यह खोला जाएगा। कहाँ खोला जाएगा? ये आपका बनारस में खोला जाएगा। बात कर लेते हैं 144 के बारे में। हाल ही में किस प्रदेश की सरकार ने एनसीआर की तर्ज पर एससीआर यानी राज्य राजधानी क्षेत्र बनाने पर काम शुरू कर दिया है? तो ये भी आपका उत्तर प्रदेश हो जाता है। एनसीआर की तर्ज पर एससीआर बनाया जाएगा उत्तर प्रदेश में। बात कर लेते हैं 145 के बारे में। उत्तर प्रदेश के किस जनपद को लगभग 28 साल के लंबे इंतजार के बाद ट्रांसपोर्ट नगर मिला है? तो ये आपका हो जाता है अलीगढ़। अलीगढ़ को लंबे इंतजार के बाद 28 साल का बहुत लंबा इंतजार होता है और ट्रांसपोर्ट नगर मिल गया है। बात कर लेते हैं 146 के बारे में। सांसद खेल महाकुंभ 2022-23 के दूसरे चरण का उद्घाटन यूपी के बस्ती जिले में किया गया है। किसके द्वारा ये किया गया है ये आपको बताना है। और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपको हो जाता है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा सांसद खेल महाकुंभ 22-23 का आयोजन किया गया है। बात कर लेते हैं 147 के बारे में। खेती को बढ़ावा देने के उद्देश्य से आच्छादन बढ़ाने, उत्पादन तथा उत्पादकता में वृद्धि कर मूल्य संवर्धन और विपणन की व्यवस्था की जा रही है। ये किस लिए की जा रही है ये आपको बताना है। और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है मोटे अनाज की खेती को बढ़ावा देने के लिए। बात कर लेते हैं 148 के बारे में। उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा घोषणा की गई है कि वह अब समाजवादी पार्टी की तर्ज पर प्रदेश का नाम रोशन करने वाली विभूतियों को 11 लाख रुपए का पुरस्कार देगी। जो होगा ये कौन सा हो जाएगा पुरस्कार, उसका नाम बताना है। और ये हो जाएगा आपका उत्तर प्रदेश गौरव सम्मान। ठीक है, ये आपका पुरस्कार हो जाएगा। इसके तहत आपको 11 लाख रुपए दिए जाएंगे अगर आप प्रदेश का नाम रोशन करते हैं। बात कर लेते हैं 149 के बारे में। उत्तर प्रदेश के कितने परमवीर चक्र विजेताओं के नाम पर अंडमान निकोबार में द्वीपों के नाम रखे जाने का निर्णय लिया है? तो ये आपके हो जाते हैं चार। चार आपके परमवीर चक्र विजेता हो जाते हैं जिनके नाम पर अंडमान निकोबार में द्वीपों के नाम रखे जाएंगे। बात कर लेते हैं 150 के बारे में। उत्तर प्रदेश के बांदा जिले में कालिंजर दुर्ग के कोटी तीर्थ सरोवर की दीवार से शिवलिंग, गणेश, भगवान विष्णु, माँ लक्ष्मी सहित अनेक देवी देवताओं की प्राचीन मूर्तियां मिली हैं। और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है बी, यानी 9वीं शताब्दी की ये मूर्तियां हो जाती हैं। ये आपकी 9वीं शताब्दी की हैं और कुछ इसमें जो है 10वीं शताब्दी की भी मूर्तियां हो जाती हैं। बात कर लेते हैं 151 के बारे में। किस राज्य की सरकार के द्वारा राज्य के खिलाड़ियों को लक्ष्मण पुरस्कार व रानी लक्ष्मीबाई पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है, ये आपको बताना है। और ये भी आपका उत्तर प्रदेश की सरकार के द्वारा हो जाता है। उत्तर प्रदेश की सरकार के द्वारा लक्ष्मण पुरस्कार और रानी लक्ष्मीबाई पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है।
बात कर लेते हैं एक सौ बावन के बारे में। गणतंत्र दिवस 2023 की पूर्व संध्या पर देश के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार यानी पद्म पुरस्कारों की घोषणा की गई है और इसमें उत्तर प्रदेश की किस शख्सियत को पद्म विभूषण अवार्ड से सम्मानित किया गया है? और ये हो जाते हैं आपके मुलायम सिंह यादव। मुलायम सिंह यादव को मरणोपरांत ये अवार्ड दिया गया है और ये जो अवार्ड रिसीव करा है ये इनके जो लड़के हैं अखिलेश यादव, उन्होंने जो है इस पुरस्कार को रिसीव किया है। ठीक है, ये आपको याद रखना है, ये मरणोपरांत इनको मिला है पद्म विभूषण अवार्ड। बात कर लेते हैं एक सौ तिरपन के बारे में। भारत सरकार के अनुसार वर्ष 2023 तक सबसे अधिक बिजली कनेक्शन देने वाला राज्य बन जाता है, तो ये आपका उत्तर प्रदेश हो जाता है। एक सौ चौवन के बारे में बात करेंगे। उत्तर प्रदेश के पनियाला को जीआई टैग मिला है, यह किससे संबंधित हो जाता है? आजमगढ़ से, गोरखपुर से, सहारनपुर से या फिर आपका गोंडा से? तो ये आपका गोरखपुर से संबंधित हो जाता है। बात कर लेते हैं एक सौ पचपन के बारे में। उत्तर प्रदेश का पहला बोन बैंक खोला जाएगा, ये कहाँ खोला जाएगा? बोन बैंक की बात की गई है तो ये आपका बी एच यू वाराणसी में खोला जाएगा। बात कर लेते हैं एक सौ छप्पन के बारे में। उत्तर प्रदेश के किस शहर में नमो वन का लोकार्पण किया गया है? नमो वन की बात की गई है, ये कहाँ खोला गया है? तो ये आपका कानपुर में खोला गया है नमो वन। बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश के किस जनपद में विश्व स्लोथ भालू दिवस मनाया गया है? तो ये आपका हो जाता है आगरा में। ठीक है, आगरा में मनाया गया है आपका विश्व भालू स्लोथ दिवस। बात कर लेते हैं एक सौ अट्ठावन के बारे में। सातवें भारत जल सप्ताह का आयोजन किया गया है। सातवें भारत जल सप्ताह का आयोजन ये आपका किया गया है ग्रेटर नोएडा में। बात कर लेते हैं एक सौ उनसठ के बारे में। उत्तर प्रदेश के किस जनपद में हाल ही में सेरीकल्चर मेले का आयोजन किया गया है? सेरीकल्चर मेले की बात की गई है तो इसका जो आयोजन है ये कहाँ किया गया है? तो ये आपका अपने गोरखपुर में किया गया है। बात करेंगे एक सौ साठ के बारे में। उत्तर प्रदेश में आयोजित जी ट्वेंटी अध्यक्षता के तहत युवा ट्वेंटी परामर्श की मेजबानी किसने की है? ये आपको बताना है। युवा ट्वेंटी परामर्श की मेजबानी किसके द्वारा की गई है? और इसका करेक्ट आंसर हो जाता है आपका आईआईटी रुड़की के द्वारा युवा ट्वेंटी परामर्श की मेजबानी की गई है। एक सौ इकसठ के बारे में बात करेंगे। भारतीय रेलवे के द्वारा उत्तर प्रदेश के किस शहर में गुरु कृपा यात्रा की शुरुआत की है? गुरु कृपा यात्रा की शुरुआत की गई है उत्तर प्रदेश के किस शहर से की गई है ये आपको बताना है। और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका लखनऊ से की गई है। ठीक है, लखनऊ से शुरुआत की गई है। बात कर लेते हैं एक सौ बासठ के बारे में। अयोध्या की अयोध्या में निर्माणाधीन राम मंदिर के जलाभिषेक हेतु कुल कितनी नदियों का जल लाया गया? ये आपका एक सौ पचपन नदियों का जल लाया गया है। ठीक है, एक सौ पचपन देशों से जल लाया गया है।
बात कर लेते हैं एक सौ तिरसठ के बारे में। उत्तर प्रदेश में राही मोबाइल एप्लीकेशन को किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? राही मोबाइल एप्लीकेशन को तो ये आपके योगी आदित्यनाथ के द्वारा लॉन्च किया गया है राही मोबाइल एप्लीकेशन को। एक सौ चौंसठ के बारे में बात करेंगे। उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थान का सर्वोच्च पुरस्कार विश्व भारती किसे दिया गया है? विश्व भारती किसको दिया गया है? तो ये हो जाते हैं आपके प्रोफेसर हरिदत्त शर्मा। प्रोफेसर हरिदत्त शर्मा को उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थान का सर्वोच्च पुरस्कार यानी विश्व भारती दिया गया है। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हैं और हमें मोटिवेट करने के लिए एक लाइक तो आप कर सकते हैं। बात कर लेते हैं एक सौ पैंसठ के बारे में। उत्तर प्रदेश के किस जिले में चौथे अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव 2023 का आयोजन किया गया है? और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है आजमगढ़ में। बात कर लेते हैं एक सौ छियासठ के बारे में। उत्तर प्रदेश सरकार ने एकल अभिभावक अफसरों को कितने वर्ष का बाल्य देखभाल अवकाश देने की घोषणा की है? और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है दो वर्ष का बाल्य देखभाल अवकाश दिया जाएगा। एक सौ सड़सठ की बात करते हैं। मार्च 2023 में इंडियन फार्मा फेयर के आठवें संस्करण की मेजबानी किस राज्य ने की है? आठवें संस्करण की जो मेजबानी है ये किसके द्वारा की गई है? तो ये आपका हो जाता है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के द्वारा इंडियन फार्मा फेयर के आठवें संस्करण की मेजबानी की गई है। बात करेंगे एक सौ अड़सठ के बारे में। संघाई सहयोग संगठन पर्यटन मंत्रियों की बैठक उत्तर प्रदेश के किस शहर में आयोजित की गई है? ये हो जाता है आपका वाराणसी। वाराणसी में संघाई सहयोग संगठन पर्यटन मंत्रियों की बैठक आयोजित की गई है। बात कर लेते हैं एक सौ उनहत्तर के बारे में। हाल ही में आई एक रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2023 में उत्तर प्रदेश में पूरे भारत का कितना प्रतिशत आलू का उत्पादन हुआ है, ये आपको बताना है। उत्तर प्रदेश में कितने परसेंट आलू का उत्पादन हुआ है, तो ये आपका हो जाता है पूरे भारत का 35 प्रतिशत। बात करेंगे 170 के बारे में। उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला जीडीपी में शीर्ष योगदान करने वाला जिला बन जाता है? तो ये आपका हो जाता है गौतम बुद्ध नगर। गौतम बुद्ध नगर हो जाता है आपका शीर्ष जीडीपी में सर्वाधिक योगदान करने वाला। बात कर लेते हैं 171 के बारे में। देश में सर्वाधिक जन औषधि केंद्र वाला राज्य कौन सा बन गया है? सर्वाधिक जन औषधि केंद्र किस राज्य में हो जाती हैं? तो ये भी आपका उत्तर प्रदेश हो जाता है। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक जन औषधि केंद्र हो जाते हैं। बात कर लेते हैं एक सौ बहत्तर के बारे में। वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट के अनुसार दुनिया के 40 सबसे खुशहाल शहरों में कानपुर किस स्थान पर हो जाता है? तो कानपुर आपका ये ग्यारहवें स्थान पर हो जाता है वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट के अनुसार दुनिया के 40 सबसे खुशहाल शहरों में।
बात कर लेते हैं 173 के बारे में। उत्तर प्रदेश अपना विधानसभा बनाने जा रहा है, इसके लिए निर्माण पूरा करने का वर्ष क्या रखा गया है? निर्माण का जो लक्ष्य है वो कब तक पूरा होगा? तो ये आपका हो जाता है 2027 तक इसके निर्माण का लक्ष्य रखा गया है। बात कर लेते हैं 174 के बारे में। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। वर्ष 2023 और 24 में उत्तर प्रदेश के बजट का आकार क्या हो जाता है? तो उत्तर प्रदेश के बजट का आकार हो जाता है आपका छः करोड़ नब्बे लाख चौबीस हज़ार दो सौ तैंतालीस करोड़ रुपये। ठीक है, ये आपको याद रखना है, ये आपका पॉइंट भी यहाँ दिया गया है। बात करेंगे 175 के बारे में। वर्ष 2023-24 में उत्तर प्रदेश के बजट में राजकीय घाटे का अनुमान कितना है? राजकीय घाटे का अनुमान कितना है? तो ये हो जाता है आपका चौरासी हज़ार आठ सौ तैंतालीस करोड़ रुपए राजकीय घाटे का अनुमान हो जाता है। यहाँ से भी क्वेश्चन आपके पिछली परीक्षाओं में पूछे गए हैं। वर्तमान में उत्तर प्रदेश के बेरोजगारी दर कितनी है प्रतिशत है, ये आपको बताना है। तो वर्तमान की बात की गई है, बेरोजगारी दर जो है ये आपकी 2.6% हो जाती है और ये जो आपकी बेरोजगारी दर है ये जो है आपकी चेंज होती रहती है। बात कर लेते हैं 177 के बारे में। प्रदेश के किस जनपद में वेद विज्ञान अध्ययन केंद्र की स्थापना की जा रही है? वेद विज्ञान अध्ययन केंद्र की, तो ये आपका हो जाता है सीतापुर। ठीक है, सीतापुर में आपका वेद विज्ञान अध्ययन केंद्र की स्थापना की जा रही है। बात करेंगे 178 के बारे में। उत्तर प्रदेश के दो नगरों आगरा व गौतम बुद्ध नगर में किस देश की कंपनी द्वारा दस हज़ार करोड़ की लागत से इलेक्ट्रिक वाहन निर्माण संयंत्र लगाया जाएगा? किस देश की कंपनी हो जाती है? ये आपकी हो जाती है हांगकांग की कंपनी। हांगकांग की कंपनी के द्वारा दस हज़ार करोड़ की लागत से इलेक्ट्रिक वाहन निर्माण संयंत्र लगाया जाएगा उत्तर प्रदेश के दो नगरों में। कौन कौन से हो जाते हैं? एक आपका आगरा हो जाता है, एक आपका गौतम बुद्ध नगर हो जाता है। बात करेंगे 179 के बारे में। इंडियन एक्सपोर्ट मार्ट का आयोजन कहाँ किया गया है? इंडियन एक्सपोर्ट मार्ट का आयोजन ये आपका ग्रेटर नोएडा में किया गया है। 180 के बारे में बात करेंगे। हाल ही में सुर्खियों में रहा state capital region development authority यानी एस सी आर डी ए के अंतर्गत उत्तर प्रदेश के किस जनपद को नहीं रखा गया है? इसके अंतर्गत उत्तर प्रदेश के छह जिले आ जाते हैं। कौन कौन से आ जाते हैं? लखनऊ आ जाएगा, एक आपका हरदोई आ जाएगा, इसके बाद आपका सीतापुर आ जाएगा, लेकिन वाराणसी इसमें शामिल नहीं है। ठीक है, ये आपका जो है गलत हो जाता है। और आपसे पूछा गया कौन सा इसके अंतर्गत नहीं है, तो सी आपका करेक्ट हो जाता है। ठीक है, टोटल आपके छः जिले हो जाते हैं। एक आपका लखनऊ हो जाता है, दो नंबर पे आपका उन्नाव हो जाता है, तीन नंबर पे आपका हरदोई हो जाता है, चार नंबर पे आपका रायबरेली और पाँच नंबर पे सीतापुर और छः नंबर पे आपका बाराबंकी हो जाता है। ठीक है, ये छः जिले जो हैं ये आपके हो जाते हैं आपके S C R D A में शामिल। बात कर लेते हैं 181 के बारे में।
हाल ही में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के द्वारा प्रदेश के किस शहर में विशेष संचारी रोग नियंत्रण का शुभारंभ किया गया है? विशेष संचारी रोग नियंत्रण का शुभारंभ किया गया है तो ये आपका हो जाता है गोरखपुर में। बात करेंगे एक सौ बयासी के बारे में। अक्टूबर 2023 में रेस्पायर लिविंग साइंसेज की रिपोर्ट के अनुसार भारत के टॉप टेन प्रदूषित शहरों की सूची में उत्तर प्रदेश के कितने शहरों को शामिल किया गया है? टॉप टेन प्रदूषित शहरों में उत्तर प्रदेश के कितने शहर हो जाते हैं? तो उत्तर प्रदेश के तीन शहर हो जाते हैं टॉप टेन सूची में शामिल। कौन कौन से हो जाते हैं? सबसे पहले तो आपका आ जाता है नोएडा, ठीक है, एक नंबर पे नोएडा आ जाएगा, दो नंबर पे आपका गाजियाबाद आ जाएगा, ये आपका हो जाता है गाजियाबाद, और तीन नंबर पे आपका आ जाता है मेरठ, ठीक है। ये तीन जिलों को भारत के टॉप टेन प्रदूषित शहरों की सूची में रखा गया है। बात करेंगे एक सौ तिरासी के बारे में। उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान की बाल साहित्य सम्मान की बैठक में कितने बाल साहित्यकारों का चयन बाल साहित्य सम्मान 2022 के लिए किया गया है? कितने साहित्यकारों का चयन किया गया है? तो इसमें आपके सात साहित्यकार हो जाते हैं जिनका चयन किया गया है आपका बाल साहित्य सम्मान के लिए। वन एट फोर के बारे में बात करेंगे। वर्ष 2023 के आनंद सागर स्मृति कथाक्रम सम्मान प्रदेश के किस कहानीकार को दिए जाने का निर्णय लिया है? किस कहानीकार को जो है आनंद सागर स्मृति कथाक्रम सम्मान दिया जाएगा? तो ये हो जाते हैं आपके योगेंद्र आहूजा। बात कर लेते हैं वन एट फाइव के बारे में। जयपुर में आयोजित सीनियर जूडो चैंपियनशिप 2023 में रोहन बिश्नोई ने रजत पदक जीता है। यह प्रदेश के किस जिले से संबंधित हो जाते हैं ये आपको बताना है। रोहन बिश्नोई की बात हो रही है, ये प्रदेश के किस जिले से संबंधित हो जाते हैं? तो ये आपके मुरादाबाद से संबंधित हो जाते हैं। बात कर लेते हैं वन एट सिक्स के बारे में। उत्तर प्रदेश सरकार ने प्रदेश के चार जिलों में कितने ऑटोमेटिक वेदर स्टेशन बनाने का निर्णय लिया है? कितने वेदर स्टेशन बनाए जाएंगे? तो ये आपके साढ़े चार सौ यानी चार सौ पचास वेदर स्टेशन बनाए जाएंगे प्रदेश के चार जिलों में। कौन कौन से जिले हो जाते हैं? तो ये आपका सबसे पहले हो जाएगा लखनऊ, दूसरे नंबर पे आपका झांसी हो जाएगा, तीसरे नंबर पर आपका हो जाता है अलीगढ़ और एक आपका इसमें आ जाता है आजमगढ़। इन चार जिलों में 450 वेदर रडार स्टेशन बनाए जाएंगे। बात कर लेते हैं एक सौ सतासी के बारे में। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की सरकार ने महिलाओं की सुरक्षा व स्वावलंबन के लिए प्रदेश में एक नई मुहिम शुरू की है जो विभिन्न स्थानों पर जाकर समाधान करेगी। कौन सी हो जाती है? शक्ति दीदी, शक्ति अम्मा, प्रेरणा दीदी या पुलिस दीदी। और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है शक्ति दीदी। शक्ति दीदी के सहारे जो एक नई मुहिम की शुरुआत की गई है।
वन एट एट के बारे में बात करेंगे। अक्टूबर के प्रथम सप्ताह में वन्य प्राणी सप्ताह के अवसर पर योगी आदित्यनाथ के द्वारा वन्य जीव संरक्षण और सतत पर्यटन विकास कार्यशाला का शुभारंभ किया गया है। कहाँ किया गया है ये आपसे पूछा गया है और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है पीलीभीत में। पीलीभीत में वन्य प्राणी सप्ताह के अवसर पर वन्यजीव संरक्षण और सतत विकास पर्यटन विकास कार्यशाला का शुभारंभ किया गया है। वन एट नाइन के बारे में बात करेंगे। हॉकी इंडिया ने Sultan of Johor cup hockey tournament के लिए बीस सदस्यीय भारतीय जूनियर पुरुष हॉकी टीम के लिए उत्तर प्रदेश के कितने खिलाड़ियों का चयन किया है? Sultan of Johor cup tournament hockey के लिए बीस सदस्यीय टीम में, जो भारत की बीस सदस्यीय टीम है, उसमें उत्तर प्रदेश के कितने खिलाड़ियों का चयन किया गया है? तो उत्तर प्रदेश के हो जाते हैं उसमें पाँच खिलाड़ी और ये उत्तर प्रदेश के लिए अपने आप में बहुत बड़ी बात हो जाती है। वन नाइन जीरो की बात करेंगे। उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा प्रदेश में कितने शहरों में टाउनशिप बनाने की अनुमति दी गई है? टाउनशिप बनाई जाएगी उत्तर प्रदेश के कितने शहरों में? तो उत्तर प्रदेश के सात शहरों में टाउनशिप बनाने को अनुमति मिल गई है। वन नाइन वन के बारे में बात करेंगे। अक्टूबर 2023 में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने सांस्कृतिक, पौराणिक, ऐतिहासिक और धार्मिक स्थलों के विकास के लिए किस योजना की स्वीकृति दी है? सांस्कृतिक, पौराणिक, ऐतिहासिक और धार्मिक स्थलों के विकास के लिए। और ये हो जाता है आपका वंदन योजना, ठीक है। वंदन योजना की शुरुआत की गई है सांस्कृतिक, पौराणिक, ऐतिहासिक व धार्मिक स्थलों के विकास की योजना के लिए। बात कर लेते हैं वन नाइन टू के बारे में। उत्तर प्रदेश राज्य के कितने बस अड्डों को पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत एयरपोर्ट की तर्ज पर विकसित किए जाने का प्रस्ताव को मंजूरी मिल गई है? कितने आपके बस अड्डे हो जाते हैं? तो ये आपके तेईस बस अड्डे हो जाते हैं। वन नाइन थ्री की बात की गई है। उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री ग्रीन रोड इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट शहरी योजना के अंतर्गत कितने करोड़ रुपए खर्च करने का निर्णय लिया है? कितने करोड़ रुपए इस योजना के तहत खर्च किए जाएंगे? तो ये हो जाते हैं आपके पाँच सौ करोड़ रुपए। वन नाइन फोर की बात करेंगे। हाल ही में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के द्वारा प्रदेश के किस जनपद में पंडित दीनदयाल उपाध्याय स्मृति जन्मोत्सव मेले का उद्घाटन किया है? ये कहाँ किया गया है ये आपको बताना है और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है मथुरा में। पंडित दीनदयाल उपाध्याय स्मृति जन्मोत्सव मेले का उद्घाटन मथुरा में किया गया है। वन नाइन फाइव हो जाता है हमारा क्वेश्चन नंबर। मुख्यमंत्री युवा स्वरोजगार योजना किस राज्य से जुड़ी हुई है? किस राज्य से जुड़ी हुई है? और इसका तो करेक्ट आंसर आपका हो जाता है उत्तर प्रदेश। मुख्यमंत्री युवा स्वरोजगार योजना ये आपकी उत्तर प्रदेश से जुड़ी हुई हो जाती है। बात कर लेते हैं एक सौ छियानवे के बारे में। उत्तर प्रदेश राज्य ने वृक्षारोपण जन अभियान 2023 के तहत कितने करोड़ पौधारोपण का लक्ष्य रखा था? ये लक्ष्य था आपका तीस करोड़ का, लेकिन इसमें जो पौधे लगे थे ये आपके पैंतीस करोड़ के लगभग हो जाते हैं, ठीक है। पैंतीस करोड़ के आसपास जो है पौधे लगाए गए थे।
बात कर लेते हैं एक सौ सत्तानवे के बारे में। किस राज्य सरकार ने चौदह शहरों में तीन सौ इक्यावन नगर वाटिका विकसित करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है? तो ये हो जाता है आपका उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश की सरकार के द्वारा चौदह शहरों में तीन सौ इक्यावन नगर वाटिका विकसित करने का निर्णय लिया है। एक सौ अट्ठानवे हो जाता है हमारा। किस राज्य सरकार ने 800 मेगावाट की दो ताप विद्युत परियोजनाओं को मंजूरी दी है? 800 मेगावाट की हो जाती है दो ताप विद्युत परियोजना, तो यहाँ भी आपका उत्तर प्रदेश हो जाता है। एक सौ निन्यानवे के बारे में बात करेंगे। किस राज्य की सरकार ने गो हत्या के खिलाफ ऑपरेशन कन्विक्शन शुरू किया है? गो हत्या के खिलाफ ऑपरेशन कन्विक्शन शुरू किया गया है, तो ये भी आपका उत्तर प्रदेश की सरकार हो जाती है। उत्तर प्रदेश की सरकार के द्वारा गो हत्या के खिलाफ ऑपरेशन कन्विक्शन शुरू किया गया है। और यहाँ हमारे हो जाते हैं टोटल जो है 200 क्वेश्चन, ठीक है। और इस अभी हमारे काफ़ी क्वेश्चन बचे हुए हैं, ठीक है। इसमें हमारे जो है 220 जो है क्वेश्चन लगभग हो जाते हैं। बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश में कितने लाख की आबादी वाले शहरों में ट्रांसपोर्ट नगर यानी आर्थिक जोन, ट्रांसपोर्ट नगर, आर्थिक जोन, उद्योग और व्यावसायिक गतिविधियों के साथ ग्रीन क्षेत्र आरक्षित किए जाएंगे। तो ये हो जाते हैं आपके पाँच लाख की आबादी वाले शहरों में, ठीक है। पाँच लाख की आबादी वाले शहरों में ट्रांसपोर्ट नगर बनाए जाएंगे, आर्थिक जोन बनाए जाएंगे, औद्योगिक और व्यावसायिक गतिविधियों के साथ ग्रीन क्षेत्र भी आरक्षित किए जाएंगे। और यहाँ हमारा हो जाता है क्वेश्चन नंबर 201। हाल ही में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के द्वारा प्रदेश में मिशन शक्ति के कौन से चरण का शुभारंभ किया गया है? मिशन शक्ति के कौन से चरण का शुभारंभ किया गया है? तो ये हो जाता है आपका मिशन शक्ति का चौथा चरण। 202 की बात करेंगे। हाल ही में उत्तर प्रदेश में हुए सांसद खेल कूद प्रतियोगिता 2023 का आयोजन कहाँ किया गया है? सांसद खेल कूद प्रतियोगिता का आयोजन ये हो जाता है आपका अमेठी में। अमेठी में आपका किया गया है सांसद खेल कूद प्रतियोगिता का आयोजन। 203 हो जाता है हमारा क्वेश्चन नंबर। उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के द्वारा प्रदेश के किस जनपद में ज्ञान डेयरी दुग्ध एवं दुग्ध उत्पाद परियोजना का लोकार्पण किया गया है? कहाँ किया गया है ये आपको बताना है। और इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है गोरखपुर। गोरखपुर में ज्ञान डेयरी दुग्ध एवं दुग्ध उत्पाद परियोजना का लोकार्पण किया गया है। 204 के बारे में बात करेंगे। अक्टूबर 2023 में उत्तर प्रदेश में तीन दिवसीय श्री अन्न महोत्सव का शुभारंभ किया गया है। उत्तर प्रदेश में तीन दिवसीय अन्न महोत्सव का आयोजन ये कहाँ हो जाता है? तो ये आपका हो जाता है आपका लखनऊ में, ठीक है। उत्तर प्रदेश के लखनऊ में तीन दिवसीय श्री अन्न महोत्सव का शुभारंभ किया गया है। 205 हो जाता है। उत्तर प्रदेश की सरकार ने प्रदेश के सभी गांवों में डिजिटल डॉक्टर क्लिनिक सेवा की शुरुआत करने के लिए किस ग्रुप के साथ एमओयू किया है? इस ग्रुप का नाम हो जाता है आपका ओबदू समूह, ठीक है। ओबदू समूह के साथ एमओयू किया गया है उत्तर प्रदेश की सरकार का सभी गांवों में डिजिटल डॉक्टर क्लिनिक सेवा शुरू करने के लिए।
206 की बात की गई है, उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा प्रदेश में बनने वाले कंप्रेस्ड बायोगैस और बायोडीजल प्लांट के लिए कितने करोड़ रुपए की स्वीकृति प्रदान की गई है? कितने करोड़ रुपए की स्वीकृति प्रदान की गई है? तो ये हो जाते हैं आपके 550 करोड़ रुपए। ठीक है, 550 करोड़ रुपए की सहायता से कंप्रेस्ड बायोगैस और बायोडीजल प्लांट जो है लगाया जाएगा। 207 नंबर हो जाता है क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 207 हो जाता है, उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा भारत का तीसरा geriatric care and rehabilitation centre यानी नेशनल एजिंग सेंटर बनाए जाने का निर्णय लिया है। कहाँ बनाया जाएगा ये सेंटर? तो ये आपका बीएचयू यानी बनारस में बनाया जाएगा। ठीक है, बीएचयू बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में ये जो है बनाए जाने का निर्णय लिया है। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है तो आप हमारे वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं और इसकी फ्री पीडीएफ पाने के लिए आप हमारे Telegram चैनल से जुड़ सकते हैं। Telegram चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। 208 की बात करते हैं, उत्तर प्रदेश में तीन शहरों में डायलिसिस यूनिट खोलने की घोषणा हाल ही में प्रदेश की सरकार के द्वारा की गई है। निम्न में से कौन सा शहर इसमें शामिल नहीं है? कौन सा शहर इसमें शामिल नहीं है ये आपको बताना है। तो उत्तर प्रदेश के तीन शहरों में ये यूनिट खोली जानी है। एक आपका गोरखपुर में खोली जाएगी, ये एक आपका वाराणसी में खोली जाएगी और एक आपका हो जाता है लखनऊ। ठीक है, तीन शहरों में ही खोली जाएगी, लेकिन कानपुर में ये नहीं खोली जाएगी। ठीक है, और आपसे पूछा गया कौन सा शहर शामिल नहीं है, तो कानपुर आपका शामिल इसमें नहीं है, जहां डायलिसिस यूनिट खोली जाएगी। 209 के बारे में बात करेंगे। उत्तर प्रदेश में संत कबीर राज्य हथकरघा पुरस्कार 2023 के लिए कितने बुनकरों के लिए कितने बुनकरों का चयन किया गया है? कितने बुनकरों को ये जो है पुरस्कार दिया जाएगा? तो प्रदेश के तीन बुनकरों को ये पुरस्कार दिया जाएगा। 210 के बारे में बात करेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा उत्तर प्रदेश के किस जनपद में भारत के पहले रीजनल रैपिड ट्रांजिट सिस्टम का शुभारंभ किया गया है? कहाँ किया गया है ये आपको बताना है। ये हो जाता है आपका गाजियाबाद में। गाजियाबाद के साहिबाबाद में भारत के पहले रीजनल रैपिड ट्रांजिट सिस्टम का शुभारंभ किया गया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा, इसलिए ये इंपॉर्टेंट भी हो जाता है। 211 के बारे में बात करेंगे। अक्टूबर 2023 में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के द्वारा उत्तर प्रदेश के किस जिले में नौसेना संग्रहालय का शिलान्यास किया गया है? तो ये हो जाता है आपका लखनऊ में। ठीक है, लखनऊ में नौसेना संग्रहालय का शिलान्यास उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के द्वारा किया गया है और ये अक्टूबर में किया गया है।
खेलो इंडिया महिला जूडो लीग में उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला प्रथम स्थान पर रहा है, ये आपको बताना है। कौन सा जिला प्रथम स्थान पर आ जाएगा? तो लखनऊ आपका प्रथम स्थान पर आ जाता है खेलो इंडिया महिला जूडो लीग में। 213 की बात करेंगे। हाल ही में संपन्न हुए एविएशन पैरा गेम्स 2023 में अंकुर धामा ने स्वर्ण पदक जीता है। यह उत्तर प्रदेश के किस जनपद से संबंधित हो जाते हैं, ये आपको बताना है। तो जो आपके अंकुर धामा हैं ये आपके बागपत जिले से संबंधित हो जाते हैं और इन्होंने 5000 मीटर की दौड़ में स्वर्ण पदक जीता है। बात कर लेते हैं 214 के बारे में। लैंगिक समानता के क्षेत्र में काम करने वाली प्रतिष्ठित संस्था पॉपुलेशन फर्स्ट द्वारा आयोजित तेरहवीं Ladli media and advertising award से गांव कनेक्शन को दोहरा सम्मान प्रदान किया है। यह कहां आयोजित की गई है? ये आपका जयपुर में मिला है इनको सम्मान। 215 के बारे में बात करेंगे। 215 के बारे में बात करेंगे। लैंगिक समानता के क्षेत्र में काम करने वाली प्रतिष्ठित संस्था पॉपुलेशन फर्स्ट द्वारा किसको लाडली मीडिया अवार्ड 2023 से सम्मानित किया है, ये आपको बताना है। किसको सम्मानित किया गया है? तो ये आपके हो जाते हैं चंद्रभान यादव को। चंद्रभान यादव को पॉपुलेशन पॉपुलेशन फर्स्ट के द्वारा लाडली मीडिया अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया है। 216 देखेंगे। उत्तर प्रदेश में निवेश के आंकड़ों का आकलन कर रही एजेंसी केपीएमजी की रिपोर्ट के अनुसार उत्तर प्रदेश देश का कौन से नंबर का स्टार्टअप इकोसिस्टम वाला राज्य हो जाता है? कौन से नंबर का हो जाता है? तो ये आपका हो जाता है चौथे नंबर का स्टार्टअप इकोसिस्टम वाला राज्य हो जाता है उत्तर प्रदेश। 217 के बारे में बात करेंगे। अक्टूबर 2023 में हर घर जल योजना के तहत नल कनेक्शन देने में उत्तर प्रदेश देश में कौन से स्थान पर आ गया है? ये हम आपको पहले बता चुके हैं। ये जो पहले चौथे नंबर पर था, अब जो है ये आपका पहले नंबर पर आ चुका है। ठीक है, पहले नंबर पर आ चुका है नल कनेक्शन देने में उत्तर प्रदेश। और ये बात है आपकी अक्टूबर की, और हमने पहले आपको एक क्वेश्चन दिखाया था, वो क्वेश्चन था आपका अगस्त का। ठीक है, अगस्त में ये चौथे नंबर पर हो जाता है और इसके बाद अक्टूबर की बात करेंगे तो ये आपका पहले आ जाता है अक्टूबर में। ठीक है, दोनों चीज़ें आपको याद रखनी है और फिलहाल आपको जो है ये अक्टूबर वाला याद रखना है, ये आपका पहले नंबर पर हो जाता है। ठीक है, और ये जो आंकड़े हैं ये आपके बदलते रहते हैं, ये हमेशा सेम नहीं रहते हैं। बात कर लेते हैं 218 के बारे में। उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा निराश्रित बच्चों के लिए कितने अटल आवासीय विद्यालय बनाने का निर्णय लिया गया है? कितने अटल आवासीय विद्यालय बनाए जाएंगे? तो ये आपके 18 आवासीय अटल विद्यालय बनाए जाएंगे। तो 18 अटल आवासीय विद्यालय बनाने का निर्णय उत्तर प्रदेश की सरकार के द्वारा लिया गया है निराश्रित बच्चों के लिए। वर्ष 2023 में ट्राई की रिपोर्ट के अनुसार मोबाइल पर बातचीत करने में कौन सा राज्य शीर्ष पर हो जाता है? वर्ष 2023 की बात की गई है तो ये आपका उत्तर प्रदेश हो जाता है, जो मोबाइल पर सबसे ज़्यादा बातचीत करने के मामले में नंबर वन पर हो जाता है। महिलाएं और जल संवाद श्रृंखला का पांचवा समापन कार्यक्रम उत्तर प्रदेश के किस जनपद में हुआ है? महिलाएं और जल संवाद श्रृंखला का पांचवा समापन।
तो ये हो जाता है आपका प्रयागराज में, ठीक है। प्रयागराज में महिलाएं और जल संवाद श्रृंखला का पांचवा समापन कार्यक्रम हुआ है। 221 के बारे में बात करेंगे। हाल ही में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के प्रयासों के कारण प्रदेश में श्रम शक्ति में महिलाओं की भागीदारी कितने प्रतिशत हो गई है? महिलाओं की भागीदारी कितने प्रतिशत हो गई है? तो ये आप और यहाँ बात करेंगे ट्रिपल टू के बारे में। हाल ही में उत्तर प्रदेश में हुए नौवें वैश्विक साहित्य महोत्सव में छठा अटल बिहारी वाजपेयी राष्ट्रीय पुरस्कार के अंतर्गत लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से किसको सम्मानित किया गया है? तो ये हो जाती हैं आपकी डॉक्टर रमा सिंह। डॉक्टर रमा सिंह को नौवें वैश्विक साहित्य महोत्सव में छठा अटल बिहारी वाजपेयी राष्ट्रीय पुरस्कार से के लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। 223 के बारे में बात करेंगे। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के द्वारा प्रदेश के किस जनपद में पशु चिकित्सा विज्ञान महाविद्यालय का निर्माण शुरू करने के लिए निर्देश दे दिए गए हैं? किस जनपद में बनाया जाएगा? तो ये आपका गोरखपुर में बनाया जाएगा पशु चिकित्सा विज्ञान महाविद्यालय। 224 के बारे में बात करेंगे। अक्टूबर 2023 में उत्तर प्रदेश की सरकार के द्वारा सीएम ग्रिड योजना को लागू करने के लिए स्थापना की है। तो उत्तर प्रदेश में योगी सरकार के द्वारा यूरीडा की स्थापना की गई है और यूरीडा की फुल फॉर्म आपसे पूछी जा सकती है। तो ये आपका हो जाता है अर्बन, अर्बन यानी शहरी, रोड इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट और एजेंसी, ठीक है। ये आपकी हो जाती है यूरीडा, इसकी फुल फॉर्म हो जाती है, ये भी आपसे पूछी जा सकती है, ठीक है। और यहाँ भी दिखाई गई है urban road infrastructure development agency यानी यूरीडा, ठीक है, ये आपकी इसकी फुल फॉर्म हो जाती है। 225 के बारे में बात करेंगे। हाल ही में उत्तर प्रदेश की सरकार ने देश की सबसे बड़ी कन्या पूजा शक्ति वंदन का आयोजन प्रदेश के किस जनपद में किया है, ये आपको बताना है। और ये हो जाएगा आपका गोंडा में। गोंडा में कन्या पूजा शक्ति वंदन ये आपकी देश की सबसे बड़ी हो जाती है, इसलिए इंपॉर्टेंट भी हो जाती है, ठीक है। देश की सबसे बड़ी कन्या पूजा शक्ति वंदन का आयोजन प्रदेश के गोंडा में किया गया है। 226 के बारे में बात करेंगे। उत्तर प्रदेश में बन रहे सात हवाई अड्डों की सुरक्षा की जिम्मेदारी किसको दी जा रही है, किसको सौंपी गई है सुरक्षा की जिम्मेदारी? तो ये आपकी यूपीएसएसएफ को सौंपी गई है इसकी जिम्मेदारी। और यूपीएसएसएफ हो जाता है आपका उत्तर प्रदेश विशेष सुरक्षा बल। 227 के बारे में बात करेंगे। दक्षिणी पश्चिमी एशिया के सब सबसे बड़े पेय संयंत्र का उद्घाटन उत्तर प्रदेश के किस जनपद में किया गया है, ये आपको बताना है। 227 के बारे में बात की गई है और इसका करेक्ट आंसर हो जाता है आपका अमेठी। और अमेठी में दक्षिण पश्चिम एशिया के सबसे बड़े पेय संयंत्र का उद्घाटन उत्तर प्रदेश में किया गया है। बात कर लेते हैं 228 के बारे में।
निपुण असेसमेंट टेस्ट में उत्तर प्रदेश में 31 लाख छात्रों को कौन सा ग्रेड दिया गया है? 31 लाख छात्रों को कौन सा ग्रेड दिया गया है? तो ये ग्रेड हो जाता है आपका A plus. A plus A plus grade दिया गया है निपुण असेसमेंट टेस्ट में उत्तर प्रदेश के 31 लाख छात्रों को। 229 के बारे में बात की गई है। नवंबर 2023 में केंद्र सरकार की आठ योजनाओं को ढंग से लागू करने और लाभ पहुंचाने में उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान हो जाता है? उत्तर प्रदेश का पहला स्थान हो जाता है केंद्र सरकार की आठ योजनाओं को ढंग से लागू करके लोगों को लाभ पहुंचाने के मामले में। 223 के बारे में बात करेंगे। चौधरी चरण सिंह की जयंती पर उत्तर प्रदेश की सरकार ने कितने प्रगतिशील किसानों को सम्मानित करने का निर्णय लिया है? कितने किसानों को सम्मानित किया जाएगा? तो ये आपके 77 किसान हो जाते हैं जिनको सम्मानित किया जाएगा चौधरी चरण सिंह की जयंती पर। 231 की बात करेंगे। उत्तर प्रदेश की आनंदा डेयरी ने पशुधन सुधार के लिए किस देश की कंपनी के साथ समझौता किया है? किस देश की कंपनी के साथ समझौता किया है? तो ये आपकी ब्राज़ील की कंपनी हो जाएगी जिसके साथ आनंदा डेयरी ने पशुधन सुधार के लिए समझौता किया है। 232 हो जाता है हमारा। सिफी इन्फिनिट स्पेसएक्स और जैक्सन लिमिटेड के द्वारा उत्तर प्रदेश के किस जनपद में डाटा सेंटर स्थापित किए जाएंगे ये आपको बताना है। डाटा सेंटर स्थापित किए जाएंगे तो ये आपका हो जाता है नोएडा। नोएडा में सिफी इन्फिनिट स्पेसेस और जैक्सन लिमिटेड के द्वारा डाटा सेंटर स्थापित किए जाएंगे। 233 की बात करेंगे। हर बच्चे के लिए हर अधिकार अभियान किस राज्य के द्वारा शुरू किया गया है? तो ये भी आपका हो जाता है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में हर बच्चे के लिए हर अधिकार अभियान शुरू किया गया है। और 234 नंबर हमारा क्वेश्चन हो जाता है। उत्तर प्रदेश का पहला सोलर एक्सप्रेसवे कौन सा होगा ये आपको बताना है। तो ये आपका हो जाता है बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे। उत्तर प्रदेश का पहला सोलर एक्सप्रेसवे हो जाता है और ये पहला हो जाता है इसलिए इम्पोर्टेंट भी हो जाता है। बात कर लेते हैं 235 के बारे में। उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा हॉट कुक्ड मील योजना की शुरुआत की गई है, तो ये किसके लिए की गई है ये आपको बताना है। तो ये हो जाते हैं आपके आंगनबाड़ी बच्चों के लिए। उत्तर प्रदेश की सरकार के द्वारा आंगनबाड़ी बच्चों के लिए हॉट कुक्ड मील योजना की शुरुआत की गई है। 236 के बारे में बात करेंगे। उत्तर प्रदेश की सरकार के द्वारा नो नॉन वेज डे घोषित किया गया है। नो नॉन वेज दिवस घोषित किया गया है, तो ये कौन सा हो जाएगा? तो ये हो जाता है आपका 25 नवंबर। ये जो है इस दिन क्या होता है? तो इस दिन साधु वासवानी की जयंती हो जाती है। ठीक है, ये आपके हो जाते हैं साधु वासवानी और ये एक शिक्षाविद हो जाते हैं। किस राज्य की सरकार के द्वारा देश के पहले उत्कृष्टता केंद्र की घोषणा की गई है? ये भी देश का पहला उत्कृष्टता केंद्र हो जाता है और इसका आंसर भी आपका उत्तर प्रदेश हो जाता है और ये आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है।
दो सौ अड़तीस के बारे में बात करेंगे। अंतर्राष्ट्रीय इनो रेल प्रदर्शनी का आयोजन उत्तर प्रदेश के किस शहर में किया गया है? इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाता है लखनऊ। लखनऊ में अंतर्राष्ट्रीय इनो रेल प्रदर्शनी का आयोजन किया गया है। और क्वेश्चन नंबर हो जाता है हमारा टू थर्टी नाइन। उत्तर प्रदेश की सरकार ने किसानों के लिए सिंचाई हेतु किस योजना की शुरुआत की गई है? और हमारे जो साथी हैं, जो हमारी टीम के मेंबर हैं, वो कह रहे हैं कि ये आज का लास्ट क्वेश्चन हो जाता है। ठीक है, आज का लास्ट क्वेश्चन हो जाता है हमारा दो सौ उनतालीस। और ये कौन सी योजना हो जाती है जो किसानों के लिए सिंचाई योजना हेतु शुरुआत की गई है? तो ये हो जाती है आपकी खेत तालाब योजना। खेत तालाब योजना की शुरुआत उत्तर प्रदेश की सरकार के द्वारा की गई है किसानों के लिए सिंचाई हेतु। ठीक है, ये आपको याद रखना है। और ये आज के हमारे हो जाते हैं टू थ्री नाइन क्वेश्चन। ये आज की जो हमारी वीडियो है ये हमारी कंप्लीट हो जाती है। ठीक है, और ये सारे क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हैं। और हमें मोटिवेट करने के लिए एक लाइक तो आपका बनता है। और इस वीडियो की फ्री पीडीएफ पाने के लिए आप हमारे Telegram चैनल से जुड़ सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और तब तक के लिए नमस्कार।